हेलो फ्रेंट्स अब हम लास्ट क्लास में हम लोगों ने जीस्ती के अंदर आपका कहां तक कर टॉपिक कर लिया था असेस्मेंट असेस्मेंट तक आपका कम्प्लीट हो गया था इसके आगे अब हम आडिट के उपर आते हैं आडिट के अंदर जो प्रोविजन्स दिए गए हैं जीस्ती में इस अर नॉट मुच डिफरेंट फॉम दे प्रोविजन्स स्पेसिफाइड इन अर्लियर लॉज तो एक्साइज और सविश टैश्मेंट इस तरीके से आडिट के प्रोविजन्स थे इन दे सेम वे यहां पर भी आडिट के प्रोविजन्स रखे गए हैं And the purpose as usual is very clear के audit क्यों रखी जाती हैं जिसे जो self-assessment मने आपको पहले ही बता रखता है कि जब-जब self-assessment कहीं पर किसी भी law में होती है To have a check on the assesses, to have the control on the assessment ये क्या करते हैं साथ-साथ में audit के provision भी law में इन बिल्ड कर देते हैं तो assessi ने अपनी calculation taxes की खुद से की self-assess किया तो वो गलत हो सकती है कई बार intentionally और कई बार unintentionally तो अगर वो गलत है तो उसको rectify करने के लिए departmental assessment भी है और साथ-साथ में departmental assessment तो तब होगी जब scrutiny लगेगी जब हमारा case किसी assessment में दुबारा से select किया जाएगा by the department लेकिन in between department audit भी करवाता रहता है एक होती है general audit, general audit उन cases में applicable होती है जहां कहीं पर भी department regular basis पे audit के instructions authorize करके issue कर देता है authorization यहाँ पर इस वज़े से ज़रूरी है कि provisions का misuse नहों कई बार audit के provisions को officer इस तरीके से misuse भी करता था पहले जब यह authorization के provision नहीं हुआ करते थे कि वो assessi को दम की दे के वहाँ पर वसूली शुरू हो जाती थी कि भाई हम audit पैसे दो नहीं तो हम audit के provisions apply करवा देंगे तो therefore जो junior officers हैं उनको उनके ओपर यह check लगाया गया कि पहले वो अपने senior officer से permission लेंगे और permission obtained करने के बाद में assessi की ओपर audit की जो instructions हैं उन्हें issue किया जाएगा यहाँ पर audit frequent on a regular basis हुआ करती है यह regular basis पे audit किस तरीके से होती है पहले भी audit के provision नॉर्मली यह rotational basis पे apply के जाते थे आज भी वैसा ही है rotational basis का मतलब यह है कि 3 साल या 5 साल या 2 साल depending upon कि किस industry में कितना ज़्यादा evasion के chances होते हैं तो यह department की अपनी internal guidelines हैं कि उनको कितने साल के अंदर किसी एक industry में rotational basis पे audit के instructions issue करने हैं तो मैं आप से बात कर रहा हूँ सबसे पहले general audit की और general audit में general audit के अंदर section 65 is applicable and section 65 says कि commissioner of GST जो होगा यह authorize करेगा by way of a general or special order general audit under section 65 तो यहां पर commissioner instructions देता है या authorization देता है by way of either जन्रल ओर और और specific order ठीक है यह general special order यह specific order जिसे आप कह सकते हैं यह कब दिये जाएंगे जैसे मैंने कहा कि rotational basis पर और जब कभी भी यह audit के instructions issue के जाते हैं तो इसका एक time period होता है जिसके अंदर यह complete हो जाना चाहिए and that time period is three months from the date of issue of instruction तो completion तीन महिने के अंदर हो जानी चाहिए चुकि यह department की तरफ से audit होती है मतलब यह बाहर की कोई agencies audit नहीं करती है जैसे CAs या CAs CWA जिनको audit के लिए authorized किया जाता था तो यह बाहर की agency है नहीं बलकि department के internal officers होते हैं वही audit करते हैं और reporting भी किसको होगी departmental officers को ही reporting भी होती है तो इसकी report directly assessi के पास में नहीं जाके बलकि department के internal officers के पास में जाती है यह जो time period है 3 months का this is extendable time period in case अगर timely audit complete नहीं हो पाती है तो again इसी commissioner से permission लेके इस time period को extend करके 6 मेने तक बढ़ाया जा सकता है अगर कभी भी audit हो रही है तो audit के लिए जो भी audit है auditor तो audit करने आएगा या आएगा लेकिन auditor audit तभी कर पाएगा जब audity यानि कि जिसके audit हो रही है वो उसको sufficient facilities books of accounts और जो भी relevant information and documents है उनको available कराएगा तो law में it has been made specifically available it has been made specifically provided that कि assessi और जो audity है he should make available all the facilities he should make available all the relevant documents and the information for the purpose of the audit ठीक है इसके बाद में दूसरी अच्छा इसमें एक चीज और यह है जब कभी भी audit होगी तो यह surprise audit नहीं होती है कोई ठीक है तो इसके लिए आपको assessi को audit authorize करने से पहले 15 दिन पहले आप जो assessi है उसके ओपर notice सर्व की जाती है कि हम आपके यहाँ पर audit conduct करवा रहे है so that he can make the arrangement of all the relevant necessary information and the document ठीक है तो 15 days की एक notice भी सर्व होती है इसके बाद में फिर बाद आती है special audit की as the name suggests special audit और यह special इस वज़े से है कि यह rotational basis पे नहीं होती है जब जरूरत होती है तभी ऐसी audit की जाती है और यह audit department के internal officer ना करके बाहर के लोग करते है यानि की CA और CMA ठीक है तो यहाँ पर इस audit के लिए जो officer होता है departmental officer यह इस audit को authorize कब करेगा यह तो general है यह तो पंदर दिन पहले notice बेज़ेगा और audit करवा देगा लेकिन special audit किस circumstance में करवाएगा जहां कहीं पर भी already कोई investigation कोई inspection कोई assessment या adjudication का काम पहले से चल रहा है यानि की आपका case already under inspection है आपका case already under scrutiny या फिर under adjudication है और वहां पर books of accounts officer ने मंगा रखी है जब officer आपकी books of account देखता है तो considering the complex nature of the books of account because he is not the accounting guy and he is not the technical person who knows the debit credit entries and all तो he is unable to understand your books of account और considering the nature of the complexity of the books of account he can order the special audit यह पहले भी होता था पहले exercise में section 14A 14AA इसी के लिए हुआ करते थे अभी भी GST के अंदर same provisions रखे गए हैं तो यहां पर यह officer जो होगा यह आपका assistant commissioner या deputy commissioner होगा और यह audit authorized case condition के उपर करेगा considering the complexity of books when case is under observation मैं एक word यूज कर दे रहा हूँ observation और observation का मतलब है कि under assessment, adjudication और under inspection ठीक है यहां पर इस इस case में वो audit क्यों करवा रहा है क्योंकि he want to get some crucial information out of the book which he is unable to get because of the complexity of the books of account ठीक है तो books complex होने के वज़े से जो crucial information regarding the tax payment regarding the availment of input tax credit etc जो वो लेना चाहता है he is unable to get that that is why he want to get the books audited जैसे मैंने आपको बताया है इस audit को objective क्या है इस audit को objective है to get the information for the purpose of this case which is already under observation the case may be adjudication or assessment or inspection तो इसकी जो audit है वो officers न करके CA करते हैं या CMA करते हैं और इसकी report भी 90 days के अंदर करनी होती है time is almost same बट वहाँ पर तीन महीने है और यहाँ पर 90 days है although जिस तरीके से ये तीन महीने extend किया जा सकता था उसी तरीके से ये भी further 90 days extend किया जा सकता है इसकी reporting एक copy department को और एक copy assessi को दोनों को जाती है दोनों को जाना भी चाहिए क्योंकि assessi has the assessi should have the right to know कि उसने audit में क्या सही किया क्या गलत किया कई बार ऐसा भी होता है कि generally these guys also demand some money or you can say the bribe etc तो अगर इनको नहीं दिया गया तो ये भी गलत आड़िट कर देते तो अगर ये audit गलत कर रहे है तो assessi should have the information कि हमारे case में क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है and at the same time कई बार assessi गड़बड कर देता है तो assessi गड़बड कर देता है तो मैंने let's suppose audit में 100 page दिये audit report के 100 page दिये उसने आखरी के 100 page में 40 page गायब कर दिये तो आखरी के 40 page गायब कर दिये पूरी report department पहुची नहीं तो एक copy department को जाना भी ज़रूरी है तो इस तरीके से यहाँ पर reporting होती है यहाँ पर जो भी observation आते हैं यहाँ पर जो भी audit की findings आती है यह findings के basis पे क्या यह जो case already under observation था क्या इसमें कोई आगे जो course of action है वो लिया जा सकता है या नि obviously yes इसलिए तो audit करवा रहे थे तो इन audit finding के basis पे यहाँ से जो conclusion निकल रहा है इनके basis पे case को आगे बढ़ाया जा सकता है इनको आगे evidence के तौर पे भी इस्तिमाल किया जा सकता है ठीक है इसके बाद में next topic है आपका inspection search seizure and arrest inspection search seizure and arrest inspection search seizure and arrest के जो provisions है यह भी पहले laws में थे बहुत minor changes हुए है procedural part जतना था वो almost same है procedural part से मतलब जिस तरीके से notices issue होंगी जिस तरीके से orders issue होंगे और ultimately good siege किये जाएंगे confiscate किये जाएंगे या फिर उनको auction करके sale किया जाएगा और कब assessi को arrest किया जाएगा इसमें जितना भी procedure involved था वो लगबग लगबग same है जो बदला है वो बदला है कुछ सजाओं जो punishment हो रहेंगी उन punishment की provisions कुछ बदले हैं कि कहीं पर 7 साल की सजा थी तो उसको 5 साल कर दिया है या कहीं पर 2 साल की सजा थी उसको 3 साल कर दिया है कहीं पर penalties की जो amount थे इस confiscation में वो tax के amount के बराबर थे तो उन्होंने value of goods के बराबर कर दिया है but the procedural part is same तो यहां पर जब हम बात करें inspection search या seizure की तो यह कब हो सकता है inspection search या seizure कब-कब हो सकता है इसके लिए law में कहा गया है कि अगर GST के अंदर किसी असेसी ने जो value of goods है इसके साथ में छेड़ शाड़ करिया value of goods और services मतलब जितनी होनी चाहिए थी उतनी आपने नहीं declare कर रख किया या फिर जो tax payable आपका निकल रहा है वो आपने नहीं deposit किया है या फिर दूसरे सब्दों में कहें जितना tax payable आ रहा है उतना आपने अपना tax नहीं assess किया है और ये तो ओगई tax related बाट दूसरी credit से related अगर हम बात करें तो जो credit available है या तो वो excessive है जितना करना था उससे ज्यादा कर लिया या फिर करना ही नहीं था और आपने credit available करके रखा हुआ है तो credit available अगर आपने कर रखा होगा तो obviously उसको अपनी final tax payable जो liability आ रही है उससे adjust करके government को payment भी कम गया होगा तो therefore इस credit को avail करने से ultimately government को payment कम मिल रही है या फिर किसी भी दूसे तरीके की contravention में willful contravention में involved है contravention of the provisions of the act तो contravention of the JST provisions में अगर involved है तो इन सभी cases में inspection, search या seizure order किया जा सकता है ये कुछ specific cases होगा है इसके अलावा ये तो उन लोगों की बात होगे जो लोग already in goods और services में deal कर रहे हैं लेकिन कभी कभी बलके कई बार ऐसा भी होता है कि जो लोग goods और services में deal कर रहे हैं जो register dealer हैं उनके अलावा भी कुछ लोग हैं जो इस तरीके के गलत काम में involved होते हैं although उनके काम ये नहीं होते हैं जैसे example के तोरपे कोई goods ऐसा goods है जो tax जिसके उपर pay होना चाहिए था बट नहीं हुआ तो non-tax paid goods है और ऐसे case में इन goods को store करने वाला जो storekeeper है जो इस बात को जानता है कि ये माल नंबर दो में factory से बाहर निकला है जो storekeeper है जो इसका transporter है they are not supplier but they are helping in the contravention of the provisions of this act तो they will also be covered under these provisions ये inspection search and seizure के provision आपको section 67 के अंदर दिये गए है और section 67 में it has been made specifically these provisions have been made specifically applicable on the transporters on the store keepers on the warehouse keepers तो इनके उपर ये law कब लगेगा any person engaged in the business of transporting goods or an owner operator of a warehouse or a go down or any other place is keeping the goods which have escaped the payment of tax जिनको पता है कि बिना tax paid के वे goods इन्होंने रख रखे है या फिर यह उनके transportation में involved है या फिर किसी भी तरीके से इसकी contravention में help कर रहे हैं तो इन सब के उपर ये provisions लग सकते हैं अच्छा provisions applicable होने का मतलब इनके यहाँ पर भी inspection हो सकती है इनके यहाँ पर भी search हो सकती है और seizure हो सकता है ये inspection, search या seizure ऐसे ही नहीं हो जाता इसको भी concerned officer authorize करता है इसको जब concerned officer authorize करेगा तो GST के अंदर ये एक special बात है comparing to the previous laws कि इन्होंने हर चीज के format बना रखे लेके permission, order, notice हर चीज का एक specific format है उसी format के अंदर officer सारे के सारे काम करेगा पहले जो documentation हाथ से बनानी होती थी या उसमें कुछ उपर नीचे हो जाता था वो सारी चीज़े खतम होगी है और चुकि ये standardized है इसी वज़े से online है online हर चीज के format दे दिये गए है और हर चीज के format में सिर्फ और सिर्फ आपको fill in the blank करना है और format चाहे वो notice का हो, order का हो instructions का हो, authorization का हो inspection 01 में ये form name है GST INS 01 में ये authorization issue होगी अच्छा जिसको भी authorized किया जाएगा ये तो authorization होगी अब ये officer क्या करेगा inspection करेगा, search and seizure करेगा inspection या search and seizure जब ये करेगा तो इसका भी एक order pass करेगा जब ये rate डालने जाता है छापा डालने जाता है तो वहाँ पर ये order pass करता है GST INS 02 में और ये order देकर ही कोई भी goods confiscate कर सकता है या siege कर सकता है ठीक है? अच्छा, you must know the difference between the confiscation and the seizure seizure में क्या होता है? just taking the position of some goods or a things taking the position of the goods or a things लेकिन हम किसी चीज का possession ले ले या किसी चीज को उठा लाएं तो उससे वो चीज हमारी नहीं हो जाएगी तो ownership still remains with the assessi हम सिफ उठा के लाते हैं चापर डाला, सामान उठा लाएं लेकिन अभी भी the ownership still belongs to that particular person जिसके यहां से हम यह goods उठा कर ले के आएं but under the confiscation part confiscation के अंदर क्या होगा even the ownership also transfers to the department now the department can sell the goods at their will कि उसे कब बेशना है, रखना है, क्या करना है confiscation में ownership भी पूरी transfer हो जाती है अच्छा, यह जो search and seizure का order है यह हर चीज के लिए पास नहीं हो सकना है जैसे example के तौर पे let's suppose जो assessi है वो safe बनाता है, तीजोरी या almiraz बनाता है तो जब वो safe almiraz या तीजोरी बनाता है, तो ऐसे सभी cases में क्या होगा ऐसे सभी cases में वो goods heavy होंगे क्योंकि एक-एक safe, कई-कई कुंटल्स की होती है, तो वो उसको उठाके नहीं ला सकते because of its bulky nature और because of its heavy nature dangerous हैं, जिनको department उठाके लेके जाएगा, तो पता चला acid factory में गुश गए, तो acid उठाके ले आए तो उसको कहां रखेंगे तो being considering the hazardous nature of the goods, यह considering the bulky nature of the goods, they can't siege everything, तो in that situation, जब वो siege नहीं कर सकते, तो वो एक दूसरा order pass करते हैं in the GST INS 03 GST INS 03 factory में यह क्या करते हैं यह order of prohibition pass करते हैं order of prohibition में क्या करेंगे यह order वहाँ पर चिपका के आते हैं कि let's suppose जिस कैसी भी room में या जिस कैसी भी factory में यह goods रखे हुए हैं, सीधे बाहर ताला लगाते हैं, government seal लगाते हैं और बाहर एक order चिपका देते हैं, कि यहाँ पर हमने GST INS 03 में order चिप पेस कर दिया और इसमें साफ साफ लिखा होगा कि इन goods से अब कोई deal नहीं कर सकता, purchase, sale, storage, maintenance, कुछ नहीं हो सकती until the department, until the involvement और until the permission obtained from the departmental offices इसके बाद में जब यह seizure करने जाते हैं, जब यह उसका पूरा record तैयार करते हैं, उसकी inventory बनाते हैं, तो उसकी जो inventory बनाई जाएगी, यह inventory के अंदर सारी detail अबलेबल होगी, कि कौन-कौन से goods थे, किस description के goods थे, कितनी quantity थी, क्या value थी, इनके उपर credit लिया गया था, नहीं लिया गया था, या फिर इनकी billing होई थी, नहीं होई थी, sold out रखे हुए हैं, या फिर अभी बिकना बांकी हैं, तो यह सारी detail आपको उस inventory के अंदर मिलेगी, अगर किसी भी person को ये जो goods हैं, इनको अगर release कराना है, चुकि अब goods तो siege होके चले गए, goods सी जोके चले गए, या फिर order of prohibition लग गया उसके उपर, और अब, अब इनको हमें चुडाना है, चाहे tax जमा करके चुडाना है, या फिर ये प्रूव करके चुडाना है, कि साहब ये तो tax paid goods हैं, तो ऐसे case में, हमें इन goods के उपर, जो amount of tax है, जो amount of tax है, या फिर जो value of goods है, उसको deposit कराना पड़ेगा, considering the different situation, let's suppose, पहले हम बात करते हैं, non-perishable goods की, non-perishable goods, और फिर बात आएगी perishable goods की, non-perishable goods की case में, इन goods को छुडाने के लिए, GST INS 4 use किया जाता है, और यहाँ पर, जो भी amount of tax, plus interest, plus penalty involved हैं, इनको इस bond में जमा कराके, हम goods को छुडा सकते हैं, bond के साथ में, जो security, security जमा होती, वो कितने रुपए के पराबर की होगी, वो होगी tax, plus interest, और penalty, यह bond का form है, tax, plus interest, plus penalty, ठीक है, तो, GST INS 04 में, let's suppose, एक करोड रुपए का, माल हमारा जब्त हुआ, और इस एक करोड रुपए के माल के उपर, 18% से 18,00,000 रुपए की GST बनती थी, तो 18,00,000 रुपए की तो GST होगी, plus 18,00,000 रुपए के उपर का interest, plus 18,00,000 रुपए के उपर, जो भी penalty का amount लग रहा है, under the respective laws, तो, उतने amount के बराबर, का एक bond जमा किया जाएगा, along with the security security, जो INS 04 में होगा, और, तब हमारे goods, रिलीस कर दिये जाएंगे, ये तो non-perishable goods के case में होगा, बट अगर goods perishable है, तो ऐसे goods को department रखके भी क्या करेगा, जो पता चला, चार दिन में खराब होगे, ठीक है, तो अससी तो उसको छुडाने भी नहीं आएगा, क्यों, क्योंकि, क्योंकि ऐसी situation वो कहेगा, कि इस goods की value ही उतनी नहीं रहेगी, जिसको हम छुडाने जाएं, क्योंकि perishable goods हैं खराब हो जाएंगे, तो ऐसे case में department क्या कहता है, कि हम value of goods, यहाँ पर तो सिर्फ tax interest penalty था, लेकिन perishable goods के case में, हम value of goods पूरी वसूल लेंगे, क्योंकि ऐसा हो सकता है, तीन दिन के बाद में, चार दिन के बाद में, उस goods की उतनी value नहीं रहे जाएगी, तो therefore value of goods, या फिर amount of tax interest penalty, जो भी दोनों में से कम होगा, उतने amount के बराबर की, हमें payment करवानी पड़ेगी, payment करवानी पड़ेगी, यहां bond नहीं चाहिए, यहां सीधे सीधे पैसे जमा कराने पड़ेंगे, और यह GST, INS05 में होगा, यह GST, INS05 में होगा, and the payment of value of goods, या फिर payment of tax interest plus penalty, whichever is lower, जमा कराके, नम goods को छुडा सकते हैं, GST के अंदर, Arrest के provision section 69 में दिये गए हैं, Arrest कब होगा, जब कोई offense commit होगा, Arrest कब होगा, जब कोई offense commit होगा, section 69 में, और देखते हैं, कौन-कौन से offense यहां पर बताये गए हैं, चार अलग-अलग तरीकी के offenses बताये गए हैं, section 69 में, जिसमें से पहला है, supply of goods या services, but without invoice, माल जा रहा है, बट बिल नहीं जा रहा है, इसका मतलब माल नंबर दो में जा रहा है, बिना बताये जा रहा है, बिना recording के जा रहा है, इसी तरीके से supply of invoice, but without goods और services, बहुत सारे लोग क्या कर रहे होंगे, फर्जी invoice इशू करने में लगे होते हैं, फर्जी invoice क्यों इशू कर रहे हैं, क्योंकि इस invoice के basis पर सामने वाला credit ले लेगा, और credit लेके अपनी tax liability को कम कर लेगा, बलकि actually कोई goods sold out ही नहीं हुए, या फर actually कोई services provide ही नहीं की गई, तो ऐसे cases में goods और services की supply के बिना खाली invoices जा रहे हैं, दूसरे लोगों को उनकी tax liability को कम करने के लिए, तो भी ये offense है, और तीसरा, इस invoice के basis पर जो की फर्जी issue की गई थी, इसके basis पर हमने wrong availment कर रखा है, wrong availment of GST credit, जब invoice ही फर्जी थी, तो इसका मतलब लेने वाले को भी पता है, क्योंकि वो भी तो माल ले नहीं रहा है, सिर्पर सिर्फ invoice ले रहा है, और देने वाले को भी पता है कि वो सिर्फ invoice दे रहा है, और माल दे नहीं रहा है, तो इन दोनों को ही second और third point में फसा दिया जाएगा, इसके अलावा, चौते में वो सभी cases आ जाएंगे, जो non-payment of GST में involved हैं, non-payment of GST, and even after collecting GST, बहुत सारे लोग आज की date में इस तरीके से भी fraud कर रहे हैं, आप से तो बिल में GST लगा के GST वसूल लेते हैं, लेकिन आगे government को GST देते हैं, आगे government को GST ने देते और even पता नहीं उन्होंने अपना registration भी करा रखा हैं नहीं, फरजी बिल बनाया, और बिल में अपना उपर फरजी GST नंबर डाल रखा है, because you are not going to verify, as a customer you are not going to verify, कि जिसने आपको जो बिल दिया है, whether he is actually paying the GST to the government or not, तो आप से तो वो GST के नाम पे 100 रुपए की चीज़ 118 पे बेशता है, और जो 18 रुपए कलेक करता है, वो भी अपनी जेम में ही उठाके रख लेता है, ठीक है, तो ऐसे लोग चौथे पॉइंट में फसेंगे, और हालां कि यह आदमी जमा कर रहा है या नहीं जमा कर रहा है, यह बात हम तुरंद verify नहीं कर सकते, भई, वो तो क्या कहेगा, कि आज, let's suppose, 10 तरी को सेल हुई, तो 10 तरी को सेल करने के बाद में, 10 तरी को सेल करने के बाद में, आपने अगर उसको 12 को पकड़ा, तो क्या बोलेगा, साब अभी तो इसको टाइम जमा करने का टाइम ही नहीं है, क्योंकि यह तो अगले महिने ही जमा होने वाला था, और आज ही आप हमें पकड़ ले ले रहे हो, तो obviously there must be a some time period, there should be a time period, up to which the government should wait for the deposit of this amount, तो उन्होंने तीन महिने का time दे रखा है यहाँ पे, कि तीन महिने हो गए, और आप amount collect करके बैटे हो, इसका मतलब आपको deposit करने की intention नहीं थी, अच्छा, ये तो होगे वो offenses जिनके लिए GST के अंदर, section 69 में arrest के provisions दे रखे हैं, लेकिन अब ये arrest होगा, तो सजा कितनी होगी, punishment क्या होगी? punishment depend करती है, कि contravention, first time हुआ है, या subsequent, मतलब, आप समझ रहें, आप रोज रोज वाले हो, रोज पकड़े जाते हो, रोज मार खाते हो, फिर गलती करते हो, या फिर, आप वो वाले हो, कि पहले पले गलती हुई है, तो पहले पहले गलती माफ, माफ तो नहीं है खेर, लेकिन हाँ, पहली गलती में सजा कम है, लेकिन subsequent गलती में सजा जाता है, तो अगर गलती पहली है, तो हम देखते हैं, पहली गलती कितनी बड़ी, अगर यहाँ पर जो amount involved है, amount of input tax credit, wrongly claimed, या फिर amount of tax payable, जो इसमें amount involved है, वो अगर 200 से, 500 लाग के बीच में हैं, तो उस case में, 2 साल की सजा हो सकती है, और अगर amount, जो involved है, वो अगर 500 लाग से भी जादा का है, amount involved का मतलब, value of goods से नहीं है, amount involved का मतलब, यह जो जितना GST का credit है, या फिर जो भी, tax payment की बात हो रही है, वो amount, अगर 500 लाग से भी जादा का है, तो यहाँ पर 5 साल की सजा हो सकती है, subsequent offense के case में, हमेशा 5 साल की सजा होगी, irrespective of the amount, भले ही वो 200 लाग से कम का हो, या 200 लाग से जादा का, या 200 से 500 के बीच का हो, ठीक है, तो irrespective of the amount, यह होगे provisions relating to the inspection, surge, seizure and arrest, यहाँ तक आपके CGST के सारे provisions cover हो जाते हैं, CGST के सारे provisions cover हो जाते हैं, मोटा मोटा, देखिए GST के अंदर, at this point of time, हम लोग वो सारी चीजे cover कर रहे हैं, जो excise से, या service tax से अलग है, यहाँ पर हम, सारी चीजे, section wise detail में cover नहीं कर रहे हैं, क्योंकि already excise और service tax में सारी चीजे करा रखी गई हैं, तो अगर आपने, पीछे से पढ़ के यह सारी चीजे पढ़ रहे हैं, तो you just need to refer, those things, और आपकी वो सारी चीजे update होती जाएंगी, ठीक है, तो you don't need to go, completely from the starting, आप समझ रहे हैं मेरी बात, कि सुरवात से अगर आप सारी चीजे सिर्फ यहीं से करेंगे, तो obviously 6-7 classes के अंदर आपका कोई भी भला नहीं होने वाला, क्योंकि already मैंने करीब-करीब 45-47 classes, exercise और service tax के अंदर already करवा रखी हैं, ठीक है, तो therefore, को आप अगर उसके references को पढ़ाई करेंगे, तो we will get to know कि चीजें बहुत आसान हैं, कुछ भी इसके अंदर आपको ज़्यादा मेहनत करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि मैंने सुरवात में बताया था, एक GST is nothing, but it is an old wine in a new bottle, ठीक है न? अब हम आते हैं, CGST के बाद में IGST पर, अब मैं आपको IGST के वो सारे provision करा रहा हूँ, जो नए हैं और जो पीछे से, चुकि IGST law ही नया है, तो therefore इसमें वो सारे provision हम लोग discuss कर रहे हैं, जो CGST से अलग हैं, actually IGST, मैंने सुरवात में भी बताया था, CGST, IGST, SGST और UTGST, यह जो चार law बने हैं, इनके 90% provisions एकदम सेम हैं, तो अब हम, अब हम वो सारे provision जो सर्फ करेंगे, जो CGST के अंदर नहीं थे, जो सिर्फ IGST के अंदर नय हैं, तो therefore, अब हम आते हैं, CGST के कुछ important definition हम लोग करें, IGST की कुछ important definition है, मैंने शुर्वात में आपको बताया था, कि इंट्रा स्टेट सप्लाई, अगर होगी, यानि कि विदिन स्टेट सप्लाई अगर होगी, चाहें वो goods की होए, services की, तो जो taxes applicable होगे, वो CGST होगे, SGST होगे, या UTGST होगा, तो CGST, SGST, UTGST, और अगर, इंट्र स्टेट सप्लाई होगी, तो इंट्र स्टेट सप्लाई के अंदर, इंट्र स्टेट सप्लाई के अंदर, हमेशा IGST लगेगा, यहां पर आप ऐसे कह सेखते है, सेंट्रल तो लगने ही लगना है, तो सेंट्रल के साथ में या तो state लग रहा होगा, या फिर union territory लग रहा होगा, तिक इंट्र स्टेट सप्लाई के के अंदर, जबकि इंट्र स्टेट सप्लाई के के अंदर, IGST लगना ही लगना है तो अब IGST को डिटेल में और अच्छे से समझने के लिए यहाँ पे मैं आपको कुछ definitions कराने वाला हूँ कब पता चलेगा कि inter-state supply हुई है इसकी definition section 7, 8 और 9 के अंदर हम लोग करेंगे लेकिन section 7, 8 और 9 के अंदर जो definition दी गई है उनकी terms को समझने के लिए आपको कुछ definitions पढ़नी पढ़ेंगी only then you will be able to understand कि actually supply कहां हुई है कब कहा जाएगा कि inter-state supply हुई है because यहाँ पर location बड़ी important है यहाँ पर inter-state supply में दो चीज बड़ी important है पहली तो location of supplier या फिर location of recipient ठीक है service provider की या service receiver की location क्या है या goods जो supplier है उसकी या फिर goods जो receiver है उसकी location क्या है और दूसरा दूसरा यहाँ पर क्या important है दूसरा important है यहाँ पर place of supply यह supply हो कहां से रही है inter-state वैसे देखने में और सुनने समझने में common sense है यह कह सकते हैं कि फैस एक Ik족bok से दूसरी state में जा रहा है या फिर demonstrate में जा रहा है या फिर एक स्थेट से दूसरी पर यह इंटर-ste के उन्टर-र स्थेट ़ा जै यह inter-stat के उपर comma seller किसी एक state में located है, तो therefore यहां पर इनकी location और place of supply becomes the most important to know, to decide, to determine कि whether it is interstate और it is interstate, तो अब इसके लिए हम लोग सबसे पहले definition करेंगे इसकी location of supplier की या location of recipient की और फिर हम लोग देखेंगे कि place of supply क्या होता है, then we will decide कि what is the nature of supply, whether it is interstate और it is interstate, तो सबसे पहले आपको आना है, location पे, location of recipient of service, location of recipient of service की definition सर्विस टैक्स में पहले भी थी, और service tax के जैसी ही definition ये अभी भी है, एक point चोटा सा change हुआ है, और बाकि एकदम पहले की तरह सेम है, location of recipient of service, मैं सिर्फ एक करा रहा हूँ, location of recipient क्यूंकि location of supplier बिल्कुल वैसे ही है, ठीक है, हाला कि ये अभी हम सिर्विसे की point of view से समझ रहे हैं, location of recipient of service, सिर्फ मैं recipient बताऊँगा, supplier की definition बिल्कुल सेम टम्स पर दे रखी है, तो recipient की पहले बात करते हैं, कैसे पता चलेगा कि recipient कहां पर located है, या supplier कहां पर located है, तो इन्होंने कहां देखना पड़ेगा whether he is registered or not, अगर ये recipient ये supplier registered है, तो जो भी इसका registered place of business है, that will be his location, ठीक है, तो यहाँ पर तो कोई दिक्कत ही नहीं है, registered है, तो registered place of business, कई बार ऐसा भी होता है, कि registered तो है, लेकिन registered होने के साथ साथ में, वो कई locations पर काम कर रहा है, और इसकी किसी एक जदा पर fixed establishment है, ये fixed establishment, नॉर्मल registered place of business से किस तरीके से अलग होती है, जहाँ पर supply place of business में नहीं हो रहे है, जहाँ पर supply place of business में नहीं हो रहे है, जैसे example के तौर पर, let's suppose मैं कोई सड़क बना रहा हूँ, या फिर कोई over bridge बना रहा हूँ, ये let's suppose metro का काम कर रहा हूँ, तो सड़क बनाने का काम मेरा है, और सड़क बनाने का काम, let's suppose कमपनी का नाम है, इरकॉन इंटरनाशनल, अब इरकॉन इंटरनाशनल, ये actually एक कमपनी है जो सड़क बनाने का काम करती है, गौर्मेंट से टेंडर लेकर, और ये इरकॉन इंटरनाशनल ने, किसी इसका head office दिल्ली में है, और इसको जो सड़क बनाने का काम मिला है, वो let's suppose आसाम में मिला है, गौवाहार्टी में, अब आसाम में, गौवाहार्टी में सड़क बना रही है, प्रोजेक्ट वहाँ पे चल रहा है, और इसने उस प्रोजेक्ट को complete करने के लिए, एक temporary site वहाँ पर भी बना रखी है, ठीक है, जहाँ पर यह लोग concrete mixing का काम करते हैं, और जहाँ पर यह लोग अपनी बाकी सारी service, चुकि for the time being, जब तक एक project complete होता है, इनको एक अपनी temporary site वहाँ पर भी establish करनी होती है, तो we are talking about that temporary site, although that is not that much temporary, ऐसा नहीं कि यह बस दो-चार दिन की, यहाँ पर भी यह site सालों काम करेगे, क्योंकि यह project बड़ा है, और इस project में, जो हमें 1000 km की सड़क बनानी है, तो वहाँ पर हमें उसको पूरा करने के लिए temporary site, साल, दो साल, तीन साल, और यह हो सकता है, 4-5 साल के लिए भी रखनी पड़े, तो यह जो site है, यह जो site है, that can be considered as a fixed establishment, हमारा fixed place of business जो है, जो main place of business है, वो let's have to, मेरा दिल्ली में head office है मेरा, लेकिन फिर भी, यह fixed establishment बोली जाएगी, और चुकि, यह इतनी temporary भी नहीं है, लेकिन फिर भी यह registered है, तो ऐसे case में, यह जो place दूसरा है, place of fixed establishment, यह मान लिया जाएगा आपका, recipient की location, the third case could be, जहां पर हमने supply receive की हो, एक से जादा establishment के अंदर, एक से जादा establishment कैसे, जहां पर हमारे pass में, एक से जादा establishment, अलग-अलग state में हो सकती है, अलग-अलग union territory के अंदर हो सकती है, अगर case more than one establishment का है, तो क्या होगा, और यह बात दोनों के उपर लागू होती है, supplier के उपर भी लागू होती है, और recipient के उपर भी लागू होती है, कि, जैसे एक company है, जिसका head office दिल्ली में है, लेकिन उसकी 10 branches अलग-अलग 10 state में हैं, तो यह सब क्या हो गई? main place of business एक है, लेकिन एक से ज़्यादा establishment है, और obviously यह सारी जो establishment एक से ज़्यादा है, यह भी registered है, तो यहाँ पर कोई service provider है, let's suppose he is a chartered accountant, and he has taken the work of audit of entire company, तो अगर वो पूरी company की audit कर रहा है, तो उसको अपनी अलग-अलग 10 location पे जाके भी audit करनी है, और जब वो अलग-अलग 10 location पे जाके service provide करेगा, तो जो उसका recipient होगा, जिसकी एक से ज़्यादा state के अंदर जो working factories या offices या फिर branches है, तो वो किसको बोलेगा कि किसको service provide कर रहा है, because he is working for more than one location, तो ऐसे case में law says कि कोई एक ऐसी जगहा होगी, जहां पर उसकी services सबसे ज़्यादा provide हो रही होगी, या फिर जहां से उसकी services सबसे ज़्यादा link हो रही होगी, और obviously, generally वो location उसकी head office होगी, लेकिन हमेशा हम यह नहीं कह सकते कि वही होगी, that depends on the case to case basis, but generally, जो उसकी location होगी, वो उसकी head office होगी, तो ऐसे case में क्या होगा, जहां पर more than one establishment का case है, तो यह वो वाली establishment होगी, which is most directly concerned, which is the most directly concerned, with the provision of service or with the supply of goods, और in the absence of all such places, fourth and the last condition कि पहला भी नहीं है, मतलब single place of business भी नहीं है, जो कि registered हो, दूसरा other establishment वाला case भी नहीं है, और तीसरा एक से ज़्यादा establishment वाला case भी नहीं है, तो any other case, ऐसे case में, जो usual place of residence है, जो usual place of residence है, यह मान लिया जाएगा, residence of supplier और the recipient as the case में भी, चुकि हम दोनों की बात कर रहे हैं, supplier और recipient, usual place of residence, क्या होता है, अलग-अलग लोगों की case में अलग-अलग होगा, बताइए अगर कोई company है, तो company की case में उसका usual place of residence, क्या होगा, उसका registered office होगा, ध्यान रखिए, registered का मतलब यह नहीं है, कि वो यहाँ पर registered है, ऐसी company भी हो सकती है, जो companies act में तो registered है, obviously companies act में registered होने के बाद नहीं वो company बनेगी, लेकिन वो companies act में registered होने के बाद में, GST में registered नहीं है, यहाँ पर registered का मतलब GST में registered से है, ना कि companies act या किसी भी दूसर लाँ में registered होने से है, बात समझ में रही है आपको तो वो यहां registered नहीं है तो मतलब unregistered है तो ऐसी company जो यहां registered नहीं है और वो any other case में आ रही है तो उसका usual place of residence क्या माल लिया जाएगा उसका registered office माल लिया जाएगा अब अगर let's suppose नहीं है वो कोई individual है तो individual नॉर्मल ही जहां पर रहता है एक से ज़्यादा एक साल में कुछ majority of the time जहां पर वो अपना time spend करता है तो वो उसका usual place of residence माल लिया जाएगा तो यहां पर एक बात तो आपने अच्छे से समझ ली कि what should be the location of recipient या location of supplier अब बात आती है place of supply के लिए आपको यहां पर section number 10 दे रखा है section number 10 place of supply of goods के लिए और section number 10 के बाद में section number 12 जो है वो place of supply of services के लिए इन दोनों को आपको देखना है and both of these sections are most important for your examination as well क्योंकि इनके उपर अपना एक specific question भी आ सकता है कि what is the place of supply और यहां पर आपसे छोटे छोटे practical question भी बना के पूछे जा सकते हैं जहां पर आपसे हो कह सकते हैं चोटा सा case बनाएंगे और आपसे पूछेंगे कि बताइए इस particular case में what should be treated at the place of supply तो therefore these two sections are the most important for your examination तो इनको भी आपको बहुत ध्यान से करना है service tax में पहले place of supply से related rules हुआ करते थे जिनको हम लोग बोलते थे P.O.P.S. place of provision of services rules P.O.P.S. rules 2012 में बनाए गए थे और यहां पर जो P.O.P.S. वहां पर जो P.O.P.S. दे रखा था उनहीं से related चुकि वो सिर्फ services related था लेकिन यहां पर हम place of supply of goods अलग देखेंगे और place of supply of services अलग देखेंगे कि वो place of जो आपका P.O.P.S. rules थे उनसे काफी हद तक link करता है हाला कि काफी सारी चीज़ें जो उन्होंने P.O.P.S. में दी थे और वो यहां पर change कर रखी है तो P.O.P.S. या place of supply of goods यह under section 10 वाले की हम बात कर रहे हैं तो यहां पर सिर्फ goods की बात हो रही है सर्विसेज की नहीं हो रही है यह जो place of supply of goods है यह सिर्फ तब applicable होगा जब हम intra-state supply की बात कर रहे हैं जब हम सॉरी, interested नहीं है जब हम supply की बात कर रहे हैं बट other than export other than import और export तो ऐसे case में supply की location क्या होगी पहला case दिर्फा है जहां पर movement of goods हो रही है मतलब Mr. A ने Mr. B को माल बेजा और माल न सिर्फ बेचा बलकि माल भेजा भी तो मतलब goods की movement एक location से दूसी location पर हो रही है अगर goods move हो रहे हैं तो ऐसे case में वो location जहां पर यह location जहां पर यह जहां पर यह जो movement है terminate हो रही है इसको आपको ध्यान से आप समझना है what is the logic behind this termination of moment considering this first point now come to the conceptual part why it is so देखें GST के अंदर जो basic concept है that is GST is destination based consumption tax destination based means the ultimate destination is relevant where the goods are being consumed or where the services are being consumed ठीक है तो destination based consumption tax जब कभी भी goods की movement जहां पर खत्म हो रही है terminate हो रही है तो goods वहीं पर consume हो रहे है ठीक है तो it is always relevant where the goods are destined to it is always relevant where the goods are being consumed it is always relevant where the destination is ठीक है तो यहां पर destination हमारी जहां पर terminate हो रही है उसी को presume कर लिया जाएगा location of place of supply second है delivery of goods by transfer of documents of title और अदर्वाइज डिलिवी अप गोड्स वाइ ट्रांफर अफ डॉक्युमेंट अफ टाइटल और अदर्वाइज और यह कैसे होगा इसको अब ध्यान से समझेगा जहां पर मुमेंट इन्वाल्व है और कोई थर्ड पर्सन इन्वाल्व नहीं है बट अब सेकंड केसे समझेगा इसके इसके बार क्या होता है कि एक सेलर है सेलर ने बायर को गुड्स भेजना है बट बायर वांट तो टेक दिलिवरी नोट इट्स प्लेस बिजनस बायर वांट तो टेक दिलिवरी सम अधर लोकेशन और सेट अधर लोकेशन इस जोब वर्कर्स लोकेशन जैसे मैंने अभी दो क्लास पहले जब आपको जोब वर्कर कंसेप्ट समझाया था तब उसमें एक केस ऐसा करवाया था कि कई बार हम गुट्स पे किसी थर्ड पर्सन को गुट्स वो सप्लाई कर देता है ठीक है अब बायर की इंस्ट्रक्शन पे जब ये किसी थर्ड पर्सन को गुट्स सप्लाई करता है तो उस केस में हमने वहाँ पे ये पढ़ाता कि जब कभी भी हम बायर को इसको job worker को goods supply करते हैं ठीक है तो ऐसे case में credit किसको मिलेगा इस goods का credit input credit किसको मिलेगा buyer को ही मिल जाएगा भले ही वो goods को अपने आपर receive ना भी करें ये बात हमने job worker वाले concept में पढ़ी दी लेकिन अब यहाँ पर कुछ दूसरी बात हो रही है अब यहाँ पर ये बात हो रही है कि place of supply किसे माना जाए अगर हम हमेशा destination को place of supply मानते है तो यहाँ पर जो recipient है वो है job worker और जो buyer है जिसमें माल खरीदा है वो तो उसकी location अलग है now place of supply किसे माना जाए destination अगर real destination देखा जाए तो वो job worker की location है ठीक है जबकि यहाँ पर location of जो recipient होगी वो location of जो recipient है जिसके एक आप ऐसे समझ सकते है एक billing address है और एक shipping address है तो billing address हमेशा buyer का address होगा जबकि जो shipping address होगा वो ultimate destination होगी जहाँ पर जाके goods deliver होने तो जहाँ पर delivery of goods हो रही है by transfer of document of title हमने सिर्फ ownership के paper buyer को दिये हैं ठीक है ना delivery buyer को नहीं दिये ownership के paper हमने buyer को दिये है delivery किसी दूसी जगा पर दिये तो ऐसे case में हम place of supply किसे presume करेंगे buyer की location को place of supply presume किया जाए या फिर job worker की location को place of supply presume किया जाए क्योंकि ऐसे case में ध्यान से समझ येगा ये क्यों relevant है जानना तो इसे intra-state supply माना जाए या फिर इसे intra-state supply माना जाए तो therefore it is relevant to know कि place of supply इस case में क्या होगी तो law says कि इस case में place of supply होगी it shall be deemed that the third person has received the goods and the principal place of business of such person shall be the place of supply that means कि the place of business of this buyer shall be presumed to be the location shall be presumed to be the place of supply ये आपकी place of supply मानी जाएगे इसका मतलब भले ही goods भले ही goods same state में रहे हैं भले ही goods same statement में रहे हैं लेकिन फिर भी यहाँ पर IGST लगेगा क्यों क्योंकि location of supplier is also relevant ठीक है न it is not always the goods whose destination is relevant it is also what is also relevant the location of location of recipient is also relevant that is why we are always considering the definition of location of supplier as well as the location of recipient तो यहाँ पर second case आगया आपका location और place of business of buyer ठीक है नो इसको इदर कर दे रहाँ मैं इसको इदर कर दे रहाँ झाल इस case में place of supply क्या मानेंगे ऐसा कब होगा कि goods की movement ना हो लेकिन फिर भी goods की delivery हो जाए या फिर भी goods की sale हो जाए जैसे इसी case को ले लेते लेटे लेट सपोज एक manufacturer है इस manufacturer ने job worker को goods बेज रखे हैं तो manufacturer has already sent the goods to the job worker लेकिन manufacturer ने जब job worker को goods भेजे तो वो processing के लिए भेजे थे ठीक तो job worker की location मान लेते हैं ये UP में है और ये MP में है और goods sale के लिए नहीं गयते प्रोसेस के लिए गयते अब इसके पास में goods हैं बट ये goods इसके नहीं है इसको बेचने के लिए रखे गए हैं या फिर वापस भेजने के लिए रखे गए हैं या फिर यहां से किसी दूसरे को बेचने के लिए रखे गए हैं लेकिन इसको खुद से इस goods की जरूरत पड़ती है और goods already इसके पास में है लेकिन इसके नहीं है तो ऐसे case में क्या होगा सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ यहां से यहां तक billing चाहिए हमें बिलिंग रिक्वाइड है बट डिलिवरी इसके से आप दूसरा एक्दमपल ले सकते हैं जब कभी भी सेल्स होती है on approval basis तो यहां पर हम goods पहले से भेज चुके होते हैं और goods already buyer के पास में होते हैं लेकिन goods की supply presume नहीं की जाती goods की supply presume नहीं की जाती इस case में क्या होगा जब goods पहले से हैं और आपको सिर्फ और सिर्फ आप billing करनी बाकी है तो यहां पर भी आप कह सकते हैं कि this is the sale in which the supply is not involving the movement of goods तो ऐसे सभी cases में क्या किया जाए यहां पर law कहता है कि location of goods at the time of delivery to the recipient यहां पर location ली जाएगी place of supply होगी location of goods at the time of delivery तो बताइए delivery तो पहले हुई थी goods की जब approval पर भेजे गये थे तो जहां पर delivery हुई उसी location को आज हम मान लेंगे कि यह place of supply है ठीक है और वहीं पर billing हो जाएगी तो इसका मतलब पहले अगर MP में गया थे तो MP ही आज की date में place of supply बन जाएगी क्योंकि जब delivery पहले होई थी वही location आज के लिए place of supply मानी जाएगी ठीक है चौथा case है installation या assembly की case में यह place of installation मान लिए जाएगा कई बार छोटे छोटे goods parts of a big machine भेजे जाते हैं एक particular location पे उसको install करने के लिए तो जहाँ पर ये installation हो रही है वही place of supply है now it is irrespective of the fact कि वो place of business है या नहीं है जैसे कि मैं अभी IRCON International की बात कर रहा था तो IRCON International के case में जो उसका project जहाँ पर चल रहा है या जहाँ पर उसने अपनी temporary basis पे अपनी machineों को install करके जहाँ पर concrete mixture बनाना है तो वहाँ पर parts machineों के supply के जा रहे हैं और installation and assembly उस particular project site पे जाके हो जाएगी तो यहाँ पर उस project site को ही place of supply माल लिया जाएगा ठीक है नेक्स्ट है आपका good supplied on a board, on board a convince हमें on board कौन कौन सी सुवधाय मिलती हैं जैसे कि हम किसी tourist cruise पे जा रहे हैं गूमने के लिए on board ship पे हमें बहुत सारे खाने पीने के सामान, restaurant services और बहुत सारी चीज़ें वही पर sale हो जाती हैं इसी तरीके से train में भी देखा जाये तो खाने पीने का सामान बेचा जाता है या और भी बहुत सारी चीज़े जो train में अंदर बेची जाती तो यहाँ पर जब कोई convince है तो obvious है कि वो running condition में है वो किसी एक location पर fix नहीं है तो वो running condition पर है किसी एक location पर fix नहीं होने की वज़े से हमें दिक्कत है उस place को identify करने में जिस place पर यह place of supply define की जाए तो यहाँ पर law कहता है कि वो location लेना है आपको at which such goods are taken on board at which such goods are taken on board तो कहीं तो ऐसी जगह होगी जिस जगह पर यह सारा माल train पर चड़ाया गया होगा कहीं तो ऐसी जगह होगी जिस जगह पर यह सारे goods ship पर load हुए होंगे तो जो वो place था जब यहाँ पर यह loading का काम हो रहा था भले यह रास्ते बर unloading होती रहेगी या फिर रास्ते बर consumption होती रहेगी या फिर रास्ते बर supply होती रहेगी लेकिन जहाँ पर एक location पर यह loading का काम हुआ है वो location माल दी जाएगी place of supply of goods तो let's suppose अगर train चली मेरी चन्नाई से बट जाना उसे जम्मू काश्मीर है तो चन्नाई पर यहाँ पर train में सारा सामान लोड किया गया तो वो place of supply माल लिया जाएगा भले ही consumption या sale रास्ते भर होती रहे इसके बाद में ये तो वो सारे cases हो गया section number 10 में this was section 10 जहां पर हम लोग क्या मान के चल रहे थे कि what should be the place of supply of goods लेकिन this was the place of supply of goods in case in any case other than the case of import or export import export के case में place of supply किसे माना जाएगा this has been defined under section 11 section 11 says import और export ये goods की बात हो रही है services की नहीं तो import और export के case में जब कभी भी import की बात आती है तो यहां पर import के case में हमेशा लिया जाएगा location of importer location of importer और export के case में हमेशा outside इंडिया तो अगर place of supply outside इंडिया है ये आप आगे nature of supply में पढ़ेंगे nature of supply में पढ़ेंगे कि जब कभी भी goods की location outside इंडिया होगी जब कभी भी goods की location outside इंडिया export किये जा रहे हैं तो automatically that will be considered as export और ये भी nature of supply वाले ही जब हम section 789 पढ़ेंगे तो उसमें दुबारा से आएगा और import के case में goods तो इंडिया में आही रहे हैं तो importer की location को place of supply माना जाएगा ये बात होगी section 11 में supply of goods की अब हम आते हैं supply of services पे section 12 के अंदर numerous situations have been provided under which the place of supply of services needs to be decided on a case to case basis the first case is a general case और the first case which is a general case it says की normal cases में general scenario में place of supply of service क्या माना जाएगा general case में जो location of recipient है location of recipient मानी जाएगी place of supply if if the recipient is registered person if the recipient is registered person ठीक है बट ये हमेशा जरूरी तो नहीं कि service recipient आपका registered हो he can be unregistered person तो in a case where the service recipient is unregistered फिर क्या करेंगे अन्रेजिस्टर्ड परसन के case में अगर address available है अगर address available हो सकता है उसका on record तो उस case में आप फिर से recipient की location ले लेंगे ठीक है बट ऐसा कई बार होगा जब address available नहीं होगा जैसे example के तौर पर ऐसा कब हो सकता है कि हमारे पास में service recipient service लेने आया हमने service दी हमने पैसे लिए हमने tax लिया लेकिन हमें उसका पता ही नहीं मालू ऐसा होता है बहुत सारे cases में जैसे telecom services हो गई तो telecom services के case में अब जो prepaid recharge वाला case होता है इस prepaid recharge वाले case में पहली कोई specifically provide नहीं किया गया था law में कि telecom services के case में आपका location कैसे decide करेंगे तो in general अगर देखा जाए तो हमें service recipient की location का पता नहीं हमें ये तो पता है कि उसने sim कहां से लिया उसने sim लेते से मैं अपना address proof भी दिया था लेकिन हर sim लेने वाला जो अपना address proof दे रहा है वो अपनी location तो बदलता रहता है he is roaming across India and outside India तो how do you decide कि उसने services कि इस location पे consume करी दूसरा example let's suppose मैं bank गया और bank में जाके मैंने dd बनवाया तो dd बनवाना अगर मैंने अपने bank account से dd बनवाया है तो उस case में तो banker को मेरा address पता है लेकिन अगर मैंने cash में dd बनवाया है तो dd बनवाने की जो slip होती है उसके ओपर मैंने जितना पता लिख दिया बस वही काफी है और उसको वो कोई चैलेंज भी नहीं करते कोई आपका address प्रूब भी नहीं मांगते सही है गलत है कुछ भी डाल दो incomplete डाल दो खाली आप जो है अपना मोहला डाल दो अपना मकान नंबर मत डालो वो कुछ नहीं कहेंगे तो कहने का मतलब इस case में बैंकर को आपकी real location नहीं पता और इसको कोई address माना नहीं जाएगा इस नॉट जनुएन address आप कुछ भी डाल सकते हैं वहाँ पर तो यहाँ पर जहाँ पर address available नहीं होता वहाँ पर आप क्या करेंगे अगर available है फिर क्या करेंगे फिर तो आप फिर से location of service receiver ले लेंगे लेकिन unregistered है और unregistered के अंदर address भी नहीं available है या address on record नहीं है तो इस case में location जो supplier की है वो ली जाएगी location of supplier of service तो बैंक के case में बैंकर को जहाँ से service provide हो रही है उसकी location ले लेंगे और इसी तरीके से जो service provider telecom के case में होता telecom के case में telecom service provider की location लेते लेकिन आज की date में हम आगे जाके देखेंगे कि जो telecom services हैं इनके case में अब एक specific rule उन्होंने इसी के अंदर बना दिया है section 12 के अंदर अभी आए गई आगे जहाँ पर उन्होंने specifically telecom services के लिए एक पूरा अलग से system बना रखा है कि कैसे कैसे हम यहाँ पर place of supply तै करेंगे फिर second है immobile property, boat या vessel पर provide की जाने वाली services immobile property, boat या vessel अब आपको यह समझता है immobile property, boat या vessel से related services क्या हो सकती है immobile property से related services में आपकी construction की service हो गई आपकी interior decoration की service हो गई आपकी उसको sale purchase करने से related जो commission agent services देते हैं उनकी services हो गई immobile property में architecture की services हो गई architect जो लोग services देते हैं अपनी तो यह सारी services या फिर accommodation की services हो गई या renting की services हो गई यह सारी services आपकी हो गई immobile property से related services immobile property के अलावा जो boat और vessel है इसके अंदर भी accommodation प्रोवाइट की जाती है भले चाहें temporary accommodation हो या long term accommodation हो boat और vessel के अंदर भी यह accommodation से विदाएं दी जाती है इन सभी के cases में losses की place of supply क्या माना जाएगा यहाँ पर law कहता है कि जो location of immobile property होगा या boat या vessel जहां कहीं पर भी यह located है वहीं पर माना जाएगा कि services भी supply की जा रही है इसके अंदर और भी कुछ services बताई जा रही है accommodation for organizing marriage और matters related there to official, social, cultural, religious, business function including the services provided in relation to such function at such property तो property पर functions हो रहे हैं आपको हमेशा location of property लेनी है या फिर कई बार ऐसा होता है कि जहां पर location building की अभी आई ही नहीं क्यों? क्योंकि building is not in existence जैसे कि अगर architect अगर अपनी services दे रहा है तो वो services क्या होंगी? लेंड से related होगी जहां पर building existence में नहीं है लेकिन वो क्या गर है? building की existence related service दे रहा है कि उसका architecture कैसा होगा? तो यहां पर हम कहेंगे either the immobile property is actually located or the immobile property is intended to be located ठीके नहीं? उसके भी कोई particular location decide होगी कि इस land पे building construct होनी है इसी तरीके से कोई भी services इस property के कोई भी event या कोई भी marriage function या कोई दूसरा business function जो इस property के उपर हो रहा है उससे related और क्या services हो सकती है अगर वहाँ पर हम services दे रहे हैं उस marriage hall में या फिर उस marriage lawn में हम कोई services दे रहे हैं तो उससे related जो lighting की services हो गई उससे related उसको सजाने की services, decoration की services हो गई यह सब कहाँ supplied मानी जाएंगी उसी location पर जहाँ पर यह immobile property situated है या intended to be situated है अगर immobile property या फिर boat vessel located और intended to be located outside India है यह तो उस case में हो कहा जहाँ पर यह in India थी अगर यह immobile property boat या vessel outside India है then अब अगर हम इसकी location लेते हैं let's suppose foreign में एक मेरी building है और foreign में जो building construct हो रही है उससे related मैंने construction services ली या फिर उसको sale करने के लिए commission agent की service ली या फिर उसकी interior decoration की service ली या फिर उसको बनाने के लिए architect की services ली तो अगर हम यहाँ पर place of place of location या location of removal property लेते हैं तो फिर हर case में चुकि यह ही outside India फिर तो हर case में services outside India चली जाएंगी लेकिन government यहाँ पर चालाकी से क्या काम करती है यहाँ पर हो कहते हैं कि हम location of property ना लेके location of recipient लेंगे अगर हम यहाँ पर location of recipient लेते हैं तो ऐसा possible है कि हो सकता है recipient उसका India में रह रहा हो बट Indian recipient की या जो Indian service recipient है उसकी property foreign country में located है तो ऐसे case में देखा जाएगा तो services फिर से इंडिया में आगे है और tax इंडिया में लग गया ठीक है तो therefore place of जो service है place of supply of service that will be important नेक्स है इमोबल प्रॉपर्टी बोट या वेसल लोकेटेड इन मोर दन वन इस्टेट अगर इमोबल प्रॉपर्टी या बोट या वेसल एक से ज़्यादा राज्यों में है और एक ही परसन का है जैसे कि let's suppose किसी एक company है Tata company और Tata company की पांच factories है और इन पांचो factories की maintenance का काम इन पांचो factory building की maintenance का काम पांच अलग अलग राज्यों में या फैक्टरी थे हैं और पांचों की maintenance का काम एक ही विक्ति को दिया गया है तो immobile property से related ये service है और एक से ज़्यादा राज्यों में काम हो रहा है जबकि service recipient एक है उसका head office मान लीजे मुंबई है लेकिन जो building है वो पांच अलग अलग राज्यों में situated है ऐसे case में losses की आप अपनी जो value of services हैं उसको proportionately distribute कर देंगे depending upon the volume of services and the amount of services which is being provided for a particular building in a particular state or a particular location ठीक है तो यहाँ पर जहाँ पर multiple locations में यहाँ पर आप proportionate करेंगे तो यहाँ पर service की जो supply होगी वो एक से ज़्यादा जगा पर मानी जाएगी और एक से ज़्यादा जगा पर कहां पर जितनी जितनी जहाँ जहाँ पर services provide हो रहेंगे proportionately हम distribute करते चले जाएगे कुछ और specific services के बारे में बताये गया है point number 4 में specific services और कौन कौन सी आगी जैसे कि beauty parlor के services होगी जिम या फिर restaurants ये लोग जहाँ पर service देते हैं तो इनके case में restaurant services, catering services, gym या health club या जो इस तरीके के और clubs होते हैं इनके सभी के cases में loss is कि जहाँ पर ये services actually perform हो रही है जहाँ पर ये services actually perform हो रही हैं तो अब दूसरे सब्दों में ऐसे कह सकते हैं कि performance based service है ये beauty treatment या health club या restaurant प्लेस और प्रफॉर्मेंस प्लेस और प्रफॉर्मेंस नेक्स्ट है अच्छा इसमें restaurant या catering के case में अगर हम प्लेस और प्रफॉर्मेंस लेते हैं तो एक चीत ध्यान रखेगा अगर restaurant है तो उसकी अपनी location fix हाई है बट outdoor catering is something like जहां पर हम ये अपनी services दे रहे हैं वो हमेशा अलग अलग होंगी तो अगर कोई caterer जैसे normal जो शादी में हों में काम करते हैं तो कभी किसी location पर उनको catering का arrangement करना है तो कभी किसी दूसरी location पर arrangement करना है इसी तरी किसी जो company की business meeting होती है इनके भी अपने caterer fix हैं तो कभी किसी state में अपनी catering की service दे रहे हैं तो कभी किसी दूसरी city में catering की services दे रहे हैं तो जो caterers है इनके लिए इनकी जो place of performance है वो बदलती रहेगी और उसके हिसाब से यह जिस company को bill कर रहे हैं यह जिस company को या जिस किसी भी recipient को service दे रहे हैं recipient की location ignore करके किसकी location दे रहे हैं कि कहां पर ये caterer अपनी services प्रोवाइड कर रहा है नेक्स्ट है training performance और appraisal training performance appraisal वैसे तो ये performance appraisal का काम normally company का internal काम होता है ये उनकी HR का काम होता है training और performance appraisal की services किसको दी जा रही होगी अगर हम training की बात करें तो commercial training and coaching centers इसमें coaching भी आ जाती है और साथ साथ में इसमें जो software training से related चीज़े हो गई है इसके लावा business training से related चीज़े हो गई हो भी सब आ गई किसी भी machine को operate करने से related services हो गई हो भी आ गई training तो generalized हो गई जो कि हर एक sector में अपनी-अपनी किसी भी specific machine को operate करने के लिए या फिर किसी भी specific चेतर में training देने के लिए training services दी जा रही है लेकिन जो performance appraisal है यह specifically उन companies में होगा जहां पर एक बड़ा employee group है और वहां पर HR के functions होते हैं एक performance appraisal करना बट इसके लिए outsiders को भी hire किया जाता है अगर कोई outsider agency को hire किया गया सिर्फ अपनी employee की performance appraisal के लिए तो ऐसे case में यह point number 5 में आएगा और यहां पर location क्या ली जाएगी यहां पर भी उन्होंन रखा है कि अगर यह services किसी registered person को दी जा रही है तो जो location of service recipient है और अगर unregistered को दी जा रही है तो unregistered के case में हम लोग क्या करते है location जहां पर यह services perform की जा रही है place of performance यह दूसरे चब्दों में कहा है तो place of training यह फिर place of performance appraisal point number six के अंदर next service है services by way of admission admission या entry service यह admission यह entry कहा दी जा रही है यह admission यह entry दी जा रही है किसी event के अंदर यह event आपका artistic event, cultural event, sporting event हो सकता है जैसे किसी music concert के अंदर के अगर हम बात करें तो air रह्मान का music concert सो हुआ और जहां पर entry passes दिये जा रहे है तो entry service और इसके लिए इन passes को sold out करके पैसे लिए जा रहे है इसी तरीके से artistic या sporting event जहां पर cricket match हो रहा है, tournament हो रहा है या कोई भी game हो रहा है और वहाँ पर भी entry passes इसी तरीके से बिखते है इसके लावा amusement park हो गए, amusement arcade हो गए, ठीक है तो कोई event या फिर किसी park में entry दी जा रही है और इसके लिए ये जो entry दी जाएगी यहाँ पर जो location होगी that will be the place of event या place of park माना जाएगा, यह event अगर इंडिया में होगा, तो उसे साब से event अगर outside इंडिया होगा तो यह जो जैसे कि कई बार ऐसा होता है कि आईफा, आईफा या जो भी आपके, यह especially Bollywood से related award show होते हैं इंडिया में और कई बार इंडिया के बाहर होते हैं, तो यह award show जो इंडिया के बाहर हो रहे हैं, इन में भी entry passes बिक रहे हैं, अब वहाँ पर जब entry हो रही होगी award show में, इंडिया के बाहर, तो उसके लिए जो GST है, वो इंडिया में चार्ज नहीं किया जा सकता, because place of supply कहां और ध्यान से करेगा because this is somehow linked to the point number 6 और यह है organization of event organization of event वही artistic cultural या sporting event organization of event किस साथ साथ में इसकी ancillary services ancillary services प्लस जो स्पॉंसर्शिप की सर्विसेज है जैसे ये स्पोर्टिंग इमेंट माल लेते हैं IPL मैच हुआ तो अभी हम बात कर रहे थे पॉइंट नंबर 6 और 7 में अंतर समझेगा पॉइंट नंबर 6 में हम किसकी बात कर रहे थे सिर्फ एंट्री की बात कर रहे थे जो ओडियन्स आ रही है जो विवर आ रहा है उसको देखने के लिए उसको एंट्री की सर्विसेज ये अड्मिशन की सर्विसेज दी जा रही है जबकि पॉइंट नंबर 7 में हम उस पूरे इवेंट को और्गनाईज करने की बात कर रहे हैं तो उसके और्गनाईजर हैं उनको सर्विस देनी की बात कर रहे हैं तो इवेंट के और्गनाईजर कौन है इवेंट को और्गनाईजर है आईपियल अब इस आईपियल को सीट मैनेजमेंट की सर्विसेज दी गई कस्टमर की कस्टमर की सीट मेनेजमेंट की सर्विसेज हो गई या उनके कस्टमर को जो रेस्टरेंट्स वगरा की सर्विसेज दी जाएंगी वो हो गई इसी तरीके से IPL के अंदर लाइटिंग की सर्विसेज हो गई IPL के जितने भी मैचेज होंगे कि में ground availability की arrangement होगी तो इस तरीके से बहुत सारी services होगी एक बड़े event को manage करने के लिए या खुद एक event management की services होगी और sponsorship जब match होगा या कोई भी दूसरा event होगा तो उसमें sponsors भी आते हैं अपने अपना add करने के लिए तो जो sponsors आ रहे हैं उनको जो sponsorship services दी जा रही हैं अगे इस दी payment तो वो भी यहीं प्या जाएंगे यहाँ पे यहाँ पे अब आपको ध्यान से देखना है कि अगर यह registered person को दी जा रही है तो तो service recipient की location हो गई अगर यह unregistered person को दी जा रही है तो यह फिर से place of event हो गया पहले की तरह है अभी तक कोई अंतर नहीं है लेकिन अब ध्यान से समझेगा अब हम कह रहे हैं कि अगर यह तीसे point में अगर यह event outside इंडिया हो रहा है अगर event outside इंडिया है तो जैसे इंडिया में एक organization है आईफा और आईफा यह event बाहर करवा रही है लेकिन आईफा को जो भी services है वो इंडिया से दी जा रही है अगर हम यहाँ पर event लेते हैं तो place of event अगर outside इंडिया है फिर तो सारी services outside इंडिया चलीगी और किसी भी service के ओपर government को कोई भी GST नहीं मिलेगा अब यह कहते हैं कि अगर event outside इंडिया है तो हम location of service recipient ले लेंगे location of service recipient ले लेंगे यानि कि इस case में अब event नहीं देखा जाएगा भले ही यह unregistered ही क्यों नहीं बात सवाज में ही and fourth case है इसी के अंदर अगर यह held है in more than one state तो proportionate proportionate जिस state के अंदर जितनी services आ रही होंगी proportionately उतनी उतनी उस state के अंदर supply मानी जाएगी place of supply presume कर ली जाएगी next है transportation service transportation service के अगर हम बात करें तो transportation goods का भी है और transportation passenger का भी है transportation services goods and passengers goods transportation की service registered person को दी जा रही है या पर good transportation की services unregistered person को दी जा रही है in the same way passenger transportation की services भी registered person को दी जा रही है और passenger transportation की services unregistered person को भी दी जा रही है तो अगर goods transportation की service registered person को दी जा रही है तो location of service recipient Location of Service Recipient क्योंकि हमें पता है कि जो जो स्ट्रक से माल जा रहा है वो किस अच्छा यहाँ पर एक चीछ ध्यान से देखने वाली है हमने Service Recipient की Location लिए ना कि हमने Goods की Destination लिए हो सकता है कि Service Recipient MP में बैठा हो बट वो माल बिजवा रहा हो जम्मू काश्मीर में ठीक है तो हमने जम्मू काश्मीर की Location ना लेके Service Recipient जो MP में बैठा है उसकी Location लेनी है क्योंकि he is registered and if he is not registered तो Location लेनी है at which such goods are handed over for the transportation जयानी कि दूसरे शब्दों में यह कह सकते हैं कि लोकेशन ओफ लोडिंग गुड्स जहां पर जिसको गुड्स ट्रांसपोर्ट करवाना है वो गुड्स अविलेबल करा रहा है और गुड्स की लोडिंग हो रही है तो वही Location स्टार्टिंग की लोकेशन बन जाएगी Location of Supply of Services ठीक है पैसेंजर की केस में पैसेंजर की केस में अगर रजिस्टर्ड है तो फिर से सर्विस रेसिपेंट की Location आपने ले ली और अगर अन्रजिस्टर्ड है अगर अन्रजिस्टर्ड है तो प्लेश वेर दपैसेंजर इंबाक्स ऑन दी कंवेंस दूसरे शब्दों में आप ऐसे कह सकते हैं प्लेश ऑफ स्टार्टिंग ऑफ जर्नी अब आपको यहां पर बहुत ध्यान से देखना है और समझना है हमने बाकी सभी जगापे जैसे हमने जब GST को स्टार्ट किया जिसमें प्लेश ऑफ सप्लाई को स्टार्ट किया GST के अंदर तो मैंने आपको बताया GST is a consumption-based destination-based consumption tax और हमेशा हम यहां पर location जो देखते हैं जो relevant होती है वो destination के यहां पर हम destination न देखके place of embarkation देख रहे हैं place of starting देख रहे हैं goods के case में भी और services की case में भी जब goods जहां से loading हो रही है ना कि जहां पर unloading हो रही है ना कि जहां पर delivery हो रही है बिल्कुल उसी तरीके से passenger की case में जहां पर passenger अपनी journey start कर रहा है ना कि जहां पर अपनी journey खतम कर रहा है क्योंकि इस case में अगर आप ध्यान से सोचें तो services कहां पर consume होई यह decide करना बड़ा मुश्किल है क्योंकि services का consumption actually service क्या थी service थी transportation और transportation तो पूरी journey हुआ transportation जहां से journey शुरू होई और जहां तक journey खतम होई पूरी journey भर services का consumption होता रहा तो हम किसी भी एक point के उपर नहीं कह सकते कि यहां पर services consume होई तो anyhow we have to take any of the location either the starting or the end ठीक है ना और during the journey हर मिनट हर दिन हर घंटे services का consumption होता रहा जब तक ही यह journey चल रही थी तो therefore we have to we have to stick to one location and they have stick on the place of starting of services or the place of load place of loading of goods in case of a goods transportation service and in case of a passenger transportation service they have taken it to be in the place of the place where the journey embarks ठीक है ना next है आपका goods transportation और passenger transportation के बाद में अच्छा goods transportation और passenger transportation जो passenger transportation इसके बारे में important point यहां पर उन्होंने बता रखता है that is जब हम service tax में इसी बात को पढ़ते थे तो service tax में यह चीज़ थोड़ी सी complicated होती थी because service tax में क्या कहा जाता था कि जब P.O.P.S में इस concept को बताया जाता था तो वहां पर कहते थे कि आपको देखना है कि एक continuous journey continuous journey जहां से start हो रही है वहां पर भी place of embarkation को ही place of supply of service लेते थे और यहां पर भी उन्होंने वहीं ले रखा है लेकिन थोड़ा सा अंतर जो आ रहा है वो यह कि वहां पर continuous journey की बात करते थे एक continuous journey क्या होती है एक continuous journey service tax के अंदर मानी जाती थी कि जहां से services start हुई और उसके बाद में आपने कहीं बीच में stoppage ले भी लिया तो भी वह continuous मानी जाएगी अगर आपने एक ही जगा पे सारे के सारे ticket बुक करा रखें let suppose मैं दिली से चला निज निव के लिए लिकिन बीच में मैं लंदन में उतर गया смож और फिर मैंने इसके सारे टिकट डिली से ही बुक करा लिये थे तो यहाँ पर इन सारी services के ओपर डिली में इन tax लग जाएगा because मैंने डिली से ही दोनों टिकट एक साथ बुक कराये थे this was the definition of continuous journey under the service tax लेकिन ये concept इन्होंने यहाँ पर तोड़ दिया है इन्होंने का we don't know about the continuous journey ऐसा है कि हम लोग यह मानके चलेंगे every journey is the separate journey every journey is the separate journey तो जो कुछ भी journey जो कोई भी जहां से आप टिकट बुक कराएंगे जहां से आपकी journey embark हो रही है बस वही आपका place of supply मानके वही पर service tax लगा दिया जाएगा तो यहां पर अब leg of journey या continuous journey का जो concept था वो break हो गया in the same way अगर आप return journey आ रहे हैं आप यहां से New York गए New York से आपको वापस भी आना है तो that will be treated as a separate journey पहले क्या होता था कि अगर मैंने वापसी का ticket भी एक साथ बुक करा लिया है तो यह पूरी journey continuous journey मान ली जाती थी आना जाना एक ही journey होता था लेकिन अब यह दो अलग अलग journey है अब यहां पर continuous journey का जो single ticket का जो एक जगा पर ticket book कराने का concept दुआ करता था बस उतना बदल गया है बागी सारी चीज़े same है अभी भी place of embarkation ही आपको लेना है in any case इसके बाद में कुछ services ऐसी होंगी जो on board दी जारी जैसे अभी मैंने goods supply के बारे में बात की थी जो goods supply के जा रहे है on board convince बिल्कुल उसी तरीके से services भी supply की जाती है on board convince साथमें के बाद में 8 पॉइंट यह हो गया 9 पॉइंट यह हो गया अब हम आते हैं 10 पॉइंट के उपर on board services जो services हमें on board मिल रही है on board convince चाहे train के अंदर मिल रही है या aeroplane के अंदर मिल रही है या ship के उपर मिल रही है चाहे वो gaming की services है चाहे वो restaurant की services है चाहे कोई दूसरी तो यह सारी services जो on board convince मिलती है हमने goods के case में क्या देखा था जहां पर यह goods load होते है जहां पर यह goods load होते है जहां पर यह सारा material train पे चढ़ाया जाएगा या ship पे चढ़ाया जाएगा या aeroplane पे load किया जाएगा वो location ले लेंगे यहां पर services की बात हो रही है तो services की case में on board a convince including a vessel, an aircraft, a train और a motor vehicle यहां पर भी सभी को ले लिया कोई भी convince हो तो ऐसे case में यहां पर भी location of first scheduled point of departure आपको ले रहे location of first scheduled point of departure जहां से आपकी train पहले चली जहां से आपका aeroplane पहले चला है या फिर जहां से आपका ship journey जहां से start हुई वो location माल ली जाएगी जहां पर यह सारी की सारी services consume होई मानी जाएगे या फिर supplied होई मानी जाएगे banking और other financial services banking और other financial services के case में what should be the place of supply जाएगी यहां पर banking financial साथ साथ में broking इन सारी services को लिया गया banking financial और broking की services इनके case में location लेना है आपको off recipient of service on record of supplier तो अगर location अविलेबल है तो location of service recipient लेंगे लेकिन अगर location अविलेबल नहीं है location not available then location of supplier आपको लेना है location of supplier ठीक है तो banking financial services जैसे अभी मैं बात कर रहा था आपसे dd की मैं bank से dd बनवाने गया dd अगर मैंने account से बनवाई तो तो bank के पास में मेरा properly recorded address होगा जो मैंने खाता खुलवाते समय अपना दे रखा था address proof लेकिन अगर मैं dd cash में बनवाने गया तो bank will not have my address with the address proof तो therefore उस case में क्या होगा location of supplier यहनि कि bank की खुद की location ले लेंगे instead of recipients location और लास्ट है इसके अंदर इंशुरेंस सर्विस लास्ट है इसके अंदर इंशुरेंस सर्विस इंशुरेंस सर्विस के केस में इंशुरेंस कौन सा है यह नहीं बताया गया वेदर इस अंदर इंशुरेंस और लाइफ इंशुरेंस और हेल्थ इंशुरेंस और पर अवेलेबल हो सकता है, they have decided it to be location of service recipient because GST being a consumption-based service stack, consumption-based GST. तो location of service recipient और अगर unregistered person है, तो आपको क्या लेना है? तो आपको लेना है location of service provider. क्योंकि insurance service के case में जैसे अगर insurance किया जा रहा है, किसी key man, कोई key man insurance है. तो key man insurance के case में क्या होता है? कि company यह insurance service लेती है अपने company के directors के लिए, यह अपनी company के key management personals के लिए. तो ऐसे case में जो insurance premium भर रहा है वो company है, ठीक है ना? और service recipient को नोगा है? company. लेकिन company का address अभिलेबल होगा और company registered होगी, तो यहाँ पर service provider, service recipient की location लेगा है, लेकिन life insurance के case में क्या होता है? जहाँ पर key man insurance नहीं है, वहाँ पर क्या होगा? life insurance की case में इतने सारे लोगों का जब normal insurance होता है, life insurance, तो they are not registered. तो इन सभी cases में आप क्या लेते हैं? supplier की location, जो insurance company की location होगी. तो यह हो गया आपका place of supply. place of supply के अंदर एक last point बचा हुआ है, वो है telecom services की case में अभी आपको थोड़े देर पहले बता भी रहा था, कि पहले service tax में telecom service provider के लिए कोई special rule नहीं बना हुआ था, कि telecom service providers अपनी place of supply कैसे ताय करेंगे, लेकिन GST के अंदर they have made it specific. तो telecom services, इन्होंने बहुत अच्छी तरीके से इस बार इसको explain कर रखा है, टेलीकॉम services के case में अगर हम बात करते हैं lease line की, या leased circuit की, या broadband connection की, या landline phone की, तो इन सभी cases में, telecom services, make service जो receiver है, उसकी location हमें easily पता होगी, थीक है, तो इन सभी cases में आपको क्या ले लेना है, location, where, circuit, are installed, आसानी से पता कर सकते हैं, और अगर हम mobile और internet services की बात करें, लेकिन ये कौन सा mobile internet है, जो mobile internet है, यहाँ पर भी internet है, broadband है लेकिन, लेकिन यहाँ पर internet mobile internet है, ऐसे case में ये mobile internet, postpaid services के थूब भी निकल सकता है, और prepaid की थूब भी, आगर हम postpaid की बात करें, तो यहाँ पर फिर से bill monthly basis पर आता है, तो location या address, हमें फिर से recipient का पता होगा, तो यहाँ पर हम क्या ले सकते हैं, billing address, billing address will be the place of supply, जबकि prepaid के case में, यहाँ पर थोड़ा सा मुश्किल है, prepaid के case में अब आपको यह देखना है, कि यह जो internet चल रहा है, या फिर जो telecom services दी जा रही है, थूप prepaid voucher, यह कौन दे रहा है, कुछ cases में, जैसे company ने क्या करका होता है, आपने distributors या अपने selling agent बना रखे हैं, तो यह जो recharge voucher हैं, अपने इन्होंने selling point चोटे चोटे बना रखे हैं, जिनके पास में रिचार्ज voucher की दुकाने खुली हुई हैं, और यह recharge voucher वाले वहाँ पर किसी भी company के अपने recharge voucher बेशते रहते हैं, जबकि जो authorized agent होते हैं, वो सिर्फ एक ही company के normally यह recharge vouchers होते हैं, उनको बेशते हैं, तो अगर यह distributors या selling agent के through sale हो रही है, तो हम इन distributors या selling agent की ही location को ले लेते हैं, place of supply, ठीक है, और अगर इसको distributors या selling agent के अलावा कोई दूसरा इन recharge vouchers को या coupons को बेच रहा है, तो ऐसे case में क्या करते हैं, यह वो location लेते हैं, where such prepayment is received और such vouchers are sold, तो other place में, where such prepayment is received, यहाँ पर आप ultimate service recipient को locate नहीं कर सकते हैं, क्योंकि service recipient ने recharge करा है और recharge करा के वो तो घूम रहा है, कभी ये सहर में, कभी दूसरे शहर में, तो हम service recipient को track नहीं कर सकते कि वो कहां-कहां कितनी-कितनी रुपए की बात करते जा रहा है, तो कहां-कहां कितने-कितनी रुपए का उसकी services consume होती जा रही है, ultimate service recipient is not traceable at all, तो यहां पर आपको क्या देखना है, यहां पर आपको देखना है कि payment कहां पे लिया जा रहा है, यहां पर payment लिया जा रहा है, माल लेंगे कि वहां पे, अच्छा, company को यह बात पता चल जाएगे कि नहीं, कहां पे voucher भिका, जहां पर recharge हुआ, अच्छा, इसके बाद में फिर आगे आता है, यह तो place of supply of services की सारी बातें खतम हो गए, हमने आज की क्लास में दो बाते पढ़ी, पहले IGST के अंदर मैंने आपको nature of supply न पढ़ा के, मैंने सीधे आपको पढ़ा है, location of service recipient या location of service provider, फिर आपने पढ़ा कि place of supply, दो चीजे पढ़ने के बाद में, अब हम पीछे आते हैं, जब आपको location of service recipient या service provider और place of supply पताओ, जो अब आप पढ़ चुके हैं, तो अब हम पीछे आते हैं, nature of supply, और nature of supply के अंदर आपको, आप पता चलेगा कि interstate supply किसे कहते हैं, when a supply shall be treated to be an interstate supply. Section 7 के अंदर, Section 7 of IGST, interstate supply को define किया गया है, now what is interstate supply, interstate supply के लिए बताया गया है, where the location of supplier and the place of supply, where location of supplier and place of supply, दोनों चीज़े आप पढ़ चुके हैं, place of supply, goods के केस में और service के केस में, और location of supplier, ये दोनों ही, ये दोनों ही, या तो, दो different, states में हो, या दो different union territories में हो, या एक state में हो, और एक union territory में हो, तो ये इंटर state supply माना जाएगा, ध्यान से देखने वाली बात जो है, वो ये, and, वो कह रहे हैं, supplier भी दो अलग-अलग राजियों में है, या union territories में है, और साथ साथ में place of supply भी, दो अलग-अलग राजियों और union territory में है, तो अगर हम यहां तक की बात करें, तो इसको देखने से लगता है, कि अगर Mr. A, जो की UP में है, और B, जो MP में है, ये इसको goods, या services, कुछ भी supply करता है, तो पहले तो दोनों की location अलग-अलग हो गई, और अब मुझे साथ में एक और क्या चीज़ देखनी है, कि place of supply भी अलग-अलग होनी चाहिए, अगर है, तो तो ये interstate है, हाला कि आगे चलके अभी हम देखेंगे, ये definition बहुत wide हो जाएगी, अभी के लिए ये logical position है, इसमें कोई, हम भी पहले यही सोचते थे, और SR है भी, अब बात आती है कि, आपने, GST आने के बाद में, मैंने बताया था आपको शुरबात की पहली क्लास में, कि कस्तम में भी कुछ relevant changes हुए है, जैसे कस्तम के अंदर, पहले जब हम कस्तम ड्यूटी लगाते थे, तो कस्तम के अंदर क्या होता था, कि एक तो basic कस्तम ड्यूटी लगती थी, basic कस्तम ड्यूटी के अपर education says, और secondary and higher education says लगता था, साथ साथ में, जो duty लगती थी, CBD, countervailing duty, और ये countervailing duty, कितने amount के बराबर होती थी, पहले चुकिए excise लगता था, तो excise के बराबर, लेकिन अब excise खतम हो गया, अब GST लग रही है, अब countervailing duty का concept भी खतम हो गया, अब countervailing duty का concept भी खतम हो गया, excise के साथ साथ में, अब क्या लग रहा है, सीधे IGST, एक और duty लगा करती थी, special countervailing duty, special countervailing duty क्यों लगती थी, क्योंकि वो sale tax के बराबर होती थी, तो अब हम क्या लगा रहे हैं, इंडिया में, VAT खतम हो गया, sale tax खतम हो गया, CST खतम हो गया, तो अब उसकी जगा लग रहा है, GST, तो कहने का मतलब यह, कि अब CVD और special CVD को हटा के क्या लग रहा है, IGST, नव दे क्वेशन इस वाई, यहां पर IGST क्यों लग रहा है, because that supply is to be treated as interstate supply, and the next point says, in case of import, section 7 की मैं बात कर रहा हूँ, in case of import, in case of import, goods और services, अब बात अलग अलग आ रही, अभी तक मैंने goods और services को classify नहीं किया, अभी तक मैंने यह कहा कि location of supplier, और place of supply अगर अलग अलग है, चाहें वो goods के case में हो, चाहें वो service के case में हो, लेकिन import, इसके case में अब मैं अलग अलग बात कर रहा हूँ, import के case में, import अगर goods का हो रहा है, तो यह माना जाएगा interstate supply, यह interstate supply कम माना जाएगा, till the goods crosses the custom frontier, till the goods crosses the custom frontier, और goods custom frontier कब cross करते हैं, जब वो custom से clear हो जाते हैं, यानि कि custom की clearance होने तक, यह interstate supply रहेगी, तो custom frontier का मतलब क्या निकला, कि जब तक goods custom से clear होते हैं, तो एक बार अगर goods custom से clear हो गए, then they will become the local goods, और local goods के उपर IGST लगता नहीं, local goods के उपर जब जो भी sale होगी, अगर वो within state होगी, तो cgst, sgst लगेगा, और अगर interstate भी, तो फिर वहाँ पर IGST लगेगा, लेकिन वो interstate होगी इस वज़े से लगेगा, ना कि import होने की वज़े से लगेगा, तो once the goods cross the custom frontier, will become the local goods, but before the goods crosses the custom frontier, they will be treated as being made under the interstate supply, तो interstate supply यहाँ पर आगे, अच्छा, services की case में, चुकि services की तो कोई custom से clearances होती नहीं, services की कोई custom से clearances होती नहीं, तो यह हमेशा always interstate supply माने जाएंगे, तो दूसरे शब्दों में आप यह कह सकते हैं, whenever the services are imported from outside India, हमेशा IGST लगेगी treating them as interstate supply, तो यह हो गया आपका section 7 के अंदर, nature of supply की जहाँ पर हम बात कर रहे थे, तो interstate supply क्या होगी, अच्छा, यह तो बात होई interstate supply की, law में यहाँ पर एक और term use की गई है, interstate trade or commerce, हाला कि यह term पहले central sale tax जो CST चलता था, उसके अंदर यह term use होती थी, हाला कि इसका मतलब भी और कुछ नहीं, interstate supply से ही है, लेकिन they have used in a different term, यह interstate supply, reason अभी आपको इसका पता चलेगा, यह interstate supply या interstate trade या commerce, और क्या-क्या प्रजूम किया जाएगा इसके अलावा, इसके अलावा, जब कभी भी supplier इंडिया में located है, supplier is located in India, and the place of supply is outside India, तो supplier is in India, supplier is in India, and goods are being supplied from outside India, and the place of supply is in India, अब आप देखिए जड़ा ध्यान से उपर, अभी हमने उपर क्या लिखा था, उपर हमने लिखा था, कि जब place of supply और location of supplier, दोनों अलग-अलग होंगे, दो अलग-अलग states के अंदर होंगे, तो यह interstate माने जाएगे, लेकिन यह बात कब तक अपली के बलती, जब तक हम विदिन इंडिया की बात कर रहे हैं, तो अब चीजें बदलती जा रही है, definition और broad होती जा रही है, अब यह क्या कह रहा है, अब यह कह रहा है कि supplier इंडिया में है, supplier located in India, ठीक है, और place of supply is, sorry, place of supply is in the outside होगा, place of supply is outside इंडिया, तो अभी आपने place of supply की definition पढ़ी, और place of supply की जब आपने definition पढ़ी, तो वहाँ पर आपने अलग-अलग cases देखा कि कब goods की moment होगी, तब place of supply क्या होगी, जब goods की moment नहीं होगी, तब place of supply क्या होगी, जब assembly या installation होगा, तब place of supply क्या होगी, इसी तरीके से अलग-अलग cases में आपने place of supply देखी, तो जब हम section 10 के अंदर goods की place of supply पढ़ रहते, उसके हिसाब से अगर place of supply, अगर place of supply इंडिया के बाहर है, जैसे हम पहले case की अगर हम बात करें, तो पहला case ये था कि जब कभी भी goods की moment हो रही है, तो जहाँ पर ये moment terminate होगी, उसे हम place of supply मालेंगे, तो example के तौर पे, example के तौर पे, supplier is in India, ठीक है, supplier की India location होगी, किसी भी राज में माल लीजे, माल लेते हैं डिली में है, and the place of supply से दुबई है, क्यों, क्योंकि goods यहाँ से भेजे जा रहे हैं, और जो journey है, वो हमारी terminate हो रही है, जाके दुबई में, तो goods की moment दुबई में terminate होगी, तो अब ध्यान से ज़रा बताए, अगर goods की moment दुबई में terminate होती है, तो हमने यह पढ़ाता, जहाँ पर यह journey terminate होती है, वहाँ पर हम इसको place of supply माल लेंगे, अब place of supply बन गया दुबई, तो place of supply becomes outside India, supplier इंडिया का है, दूसरे सब्दों में यह कह सकते हैं, is it export? Obviously, this is a case of export, तो यह भी क्या है interstate supply, वो बात अलग है, कि इसको हम लोग यहाँ पर ऐसे cases में taxes नहीं लगाते, because to promote the export, government ने क्या कर रखता है, सारे taxes को माफ कर रखता है, और पहले यहाँ पर ऐसे cases में excise, custom, service tax, यह सारी चीज़े माफ हुआ करती थी, अब GST लगेगा तो अब GST माफ होगा, ठीक है, तो यह लेकिन interstate supply की definition में आ रहा है, यह बात हमको यहाँ से बढ़के पता चल गए, दूसरा, दूसरा है to special economic zone, और by special economic zone, second case है, supply to SCZ, developer या फिर SCZ unit या फिर supply from SCZ developer या SCZ unit, तो अगर माल लीजिए दिल नोएडा, नोएडा SCZ है, और नोएडा SCZ से दिल्ली में माल आ रहा है, नोएडा SCZ से जब दिल्ली में माल जाएगा, तो supply from SCZ unit हो गई, या फिर SCZ developer, on the contrary, अगर दिल्ली से नोएडा SCZ में माल जाएगा, तो SCZ को पहले excise, और service tax के law में हम क्या मान के चलते थे, out of India, SCZ was treated as out of India, और अगर SCZ को जब हम इंडिया से बाहर मानते थे, तो SCZ से इंडिया में आना मतलब import होना, और SCZ से जाना मतलब export होना, बात समझ में आ रही है आपको, तो जब SCZ से दिल्ली में माल आ रहा है, तो दिल्ली वाले के लिए ये क्या है, import है, और जब दिल्ली से SCZ में माल जा रहा है, तो SCZ को हम बाहर मान रहे हैं, outside India मान के चलते, तो इसको हम क्या मान के चलते थे, export, तो एक तरीके से SCZ से transaction करना मतलब import-export करना, तो यहाँ पर भी अभी भी same criteria रखा गया है, यहाँ पर भी इन्होंने क्या कहा है, कि भले ही, वैसे तो यह UP और दिल्ली का मामला है, लेकिन अगर यह मैं कहता हूँ, दिल्ली ना लेके इसको गाजियाबाद ले लेते हैं, अब तो यह UP to UP का ही मामला हो गया, गाजियाबाद भी और SEZ भी, नोईडा और गाजियाबाद दोनों UP के अंदर हैं, लेकिन फिर भी UP के अंदर होते हुए भी, इसे interstate supply माना जाएगा, क्योंकि यह SCZ से transactions हो रहे हैं, चाहें अंदर आ रहा है SCZ के या SCZ के बहार जा रहा है, एंद तीसरा case है, तीसरा case है in the taxable territory, यह जो supply हो रहे हैं in the taxable territory, not being the interstate supply and not covered elsewhere in this section, यह third point इस definition को और broad कर देता है, यह कह रहा है, कि supply, अच्छा, यह वाला जो point है, अभी हम इसके उपर दुबारा आएंगे, क्योंकि इसमें सारी चीज़े भी discuss नहीं हो पाएंगे, क्योंकि यह और भी कई cases की बात कर रहा है, जो अभी आगे आने वाले हैं, तो मैं एक काम करता हूँ, इसको अभी बस चोटा सा दो मिनिट में मैं आपको discuss सिरके अभी इसको खतम कर देता हूँ, अभी दुबारा से इसके उपर आएंगे, थर्ड पॉइंट है, supply हो रही है, in the taxable territory, which is not being an intra-state supply, supply तो है, और in taxable territory है, मतलब इंडिया के अंदर है, लेकिन ये supply ऐसी है, जो intra-state नहीं है, अभी हमने intra-state supply पढ़नी है, क्योंकि अभी हम definition जो section 7 पढ़ रहे हैं, वो सिर्ट इंटर-state के पढ़ रहे हैं, तो ऐसी supply, जो intra-state नहीं है, और इस section में कहीं लिखी भी नहीं है, not elsewhere specified, तो बताईए, अगर intra-state नहीं है, तो क्या automatic inter-state हो गई? अगर within state नहीं है, intra-state नहीं है, तो automatic यह क्या inter-state हो गई? उन्होंने कहा कि हमने पहले से इस section के अंदर बड़ी सारी situation बता रखी हैं, जब जब यह inter-state मानी जाएगी, लेकिन हमसे इस section के अंदर कुछ ऐसी situation छूट गई है, जो हमने नहीं बता रखी हैं यहाँ पे, जो हमने बताई नहीं कि यह inter-state होनी चाहिए, लेकिन वो intra भी नहीं है, यहाँ बताई नहीं और intra अगले section में cover नहीं करी विदिन-state वाले में, तो वो बची हुई supply, automatic inter-state हो गई, लेकिन यह बात हमें तब पता चलेगी, जब हम एक बार intra-state पढ़ लेते हैं, आईए, वैसे भी यह section खतम हो गया, आईए, अगला section, जो section 8 हमारा intra-state supply का उसको पढ़ते हैं, intra-state supply का है, intra-state supply, as the name suggests, the supply within state और supply within union territory, अभी हम दो union territories में transaction की बात कर रहे थे, या एक state, एक union territory में transaction की बात कर रहे थे, या दो state में transaction की बात कर रहे थे, लेकिन अब, अब जो transaction हो रहा है, यह, intra-state supply है, supply within state, या supply within union territories, supply within state और supply within union territories, यह कहरे हैं, where the location of supplier and the place of supply, where the location of supplier and the place of supply, अभी आपने यही पढ़ा था कि जब location of supplier और place of supply, दो की दोनों दो अलग-अलग state में हो, या दो अलग-अलग union territories में हो, या एक union territory और एक state में हो, तो ऐसे सभी case में क्या होगा, इसे inter-state supply माल लिया जाएगा, सेम चीज आ रही है, बस मैंने, क्या कहा दिया, कि अब यह within state में हो रही है, तो अब आपको idea लगना चाहिए, कि इस line का क्या मतलब है, जब दो के दोनों same state में है, जब दो के दोनो same state में है, same unit territory में है, तो तो inter-state supply है, और जब दो के दोनों same state में नहीं है, तो वो inter-state है, तो कौन सी situation रहेगी? जब एक case में, या निकि place of supply एक state में है, जबकि location of supplier दूसरे state में है यानि कि दो के दोनों same state में नहीं आ रहे हैं तो ये वाला case आपका रह गया और ये वाला case आपका interstate supply वाले section में लिखा भी नहीं था specifically तो आपको समझ में आ रहे हैं यहाँ पर कौन से cases बचे हैं जो not elsewhere specified है जहाँ पर दो के दोनों यानि कि supplier और place of supply अगर दोनों एक same state में होते जैसे मैं एक example भी ले लेता हूँ से और ज़्यादा clear हो जाएगा आपको जहाँ पर मैं ये कह रहा हूँ कि Mr. A is located in UP and Mr. B is located in MP पहले मैं इसकी location और जो supply की location है of goods या services इसकी मैं यहाँ मानके चल रहा था UP में और इसकी खुद की location भी UP में जबकि B की location MP में है तो जब दोनों एक state में हैं और अब ये दूसरे state में जाता है या दूसरे union territory में जाता है तो ये क्या बन जाता है interstate लेकिन अगर मैं आपसे ये कहूँ कि supply of goods और services यहाँ नहीं जबकि supply of goods और services यहाँ है तो ऐसे case में supplier की location अलग है और goods और services की supply यानि कि place of supply की location अलग है तो ये वाली condition पूरी नहीं हो रही interstate supply में तो ये वाली location पूरी नहीं हो रही और ये वाली ये वाला जो case है यह intra state supply में लिखा भी नहीं है तो यह कहां आ गया automatic third case में not elsewhere specified में it will also become interstate supply तो intra state supply कब होगी जब same union territory या same state के अंदर goods की supply हो रही होगी और location भी दोनों की same होगी कुछ cases जो intra state supply से specifically बाहर रखे गए हैं वो कौन कौन से हैं इनमें पहला है अभी हम उपर उपर हमने पढ़ा था interstate supply में कि कौन कौन से cases interstate trade या commerce या interstate supply माने जाएंगे जबकि section 8 जो की interstate supply का है इसमें लिखा है कौन कौन से case interstate नहीं माने जाएंगे जैसे अभी मैंने एक example दिया था कि नोईडा से गाजयाबाद में supply किया लेकिन नोईडा SCZ था तो to SCZ या from SCZ supply हो रही है तो ये intra state नहीं होगा जबकि actually ये intra state है actually within state है लेकिन चुकि SCZ involved हो गया तो ये इसे intra state नहीं मानेंगे इसे ये intra state मानेंगे तो वहाँ पर हमने section 7 में पढ़ा था ये intra state है और यही बात section 8 में लिखिए कि ये intra state नहीं है ये intra state नहीं है तो supply of a supply to SCZ developer or SCZ unit will not be treated at intra state supply इसी तरीके थे goods imported into India goods imported into the territory of India till they cross the custom frontier of India यही बात अभी हमने यहाँ पढ़ी थी कि goods जब custom frontier को जब तक cross नहीं कर लेते तब तक वो interstate supply माने जाएंगे वहाँ आमने section 7 में पढ़ाता है कि ये interstate supply है यहाँ आठ में पढ़ रहे हैं ये intra state नहीं है एक ही बात है और एक case section 8 में बसता है वो है supplier of goods made to a tourist as referred to in section 15 यानि कि section 15 के अंदर में जब किसी tourist को goods की supply की जाएगी यह services नहीं है जब supplier जब goods की supply की अंदर होगी तो वो situation intra state में नहीं आएगी यानि कि दूसरे शब्दों में यह कहें कि तो supply to tourist supply to tourist under section 15 will be treated as interstate supply because यह section 7 में specified नहीं है और section 8 के बाहर है यह वाला case भी यहान आ जाएगा not elsewhere specified वाला supply के purpose से हम लोग जो supplier है और जो receiver है उन दोनों को अलग अलग लेते हैं उन दोनों को that must be a two different person that must be a two distinct entity only then the supply can be possible कोई अपने आपको तो supply नहीं कर सकता इसके लिए हमने सुरवात में सब JST की class शुरू करी थी तो उसी time पे आपको बताया था कि कब एक person दो distinct distinct person माने जाएंगे है तो वह actual person single person लेकिन हम उसको दो different person मानते हैं ऐसे कि एक आदनी के अगर दो state में registration है तो it will be treated as कि इसके दो separate entity हैं इसके दो separate person है तो अगर एक company अपनी एक state से दूसी state में goods को supply करती जबकि दोनों ही उसी की branches हैं distinct entity और वहां पर भी IGST लग सकता है बिल्कुल उसी तरीके से एक establishment इंडिया में है और एक establishment outside इंडिया है तो भी यह interstate supply का case बन जाएगा कि हम अपनी ही एक branch जो कि outside इंडिया है वहां से इंडिया में माल मंगाएंगे तो वह interstate supply हो जाएगा एक और case है एक और case है जब हम इसे distinct person मानते हैं जैसे मैंने आपको शुरुवात में registration के टाइम पर बताया था दो class पहले कि एक विक्ती अपने एक single pen पर भी multiple registration करा सकता है जैसे कि मेरी अपनी दो proprietors ये firm में हो चकती है same state में भी different state में भी but same state में भी अगर different में है तो different उसका registration हो गई होगा फिर तो कोई question नहीं नहीं बनता फिर तो पहले से ही law settled है लेकिन अगर same state में है और same state के अंदर उसने अपने दो registration करा रखे हैं क्यों क्योंकि वो दो multiple firms का registration करा सकता है ठीक है बस उसे अपनी email ID और mobile number change करना पड़ेगा pen number same भी रहेगा तो भी उसका अलग registration हो जाना है ये बात मैंने आपको registration में बताई थी तो अगर एक विक्ति अपनी दो different registration कराता है दो अपनी different firms में registration कराता है और दोनों के registration number अलग है और ये दोनों आपस म अपने जाएंगे या different establishment मानी जाएंगे इसके बाद में section 7 और 8 के बाद में nature of supply में एक section 9 आता है section 9 बात करता है उन लोगों के बारे में जो territorial water से deal कर रहे है territorial water से service tax और excise दोनों में इंडिया के जो pass का area है जो territory, territorial area है 12 nautical mile का ये 12 nautical mile का area जिसको हम territorial water of India बोलते हैं excise और service tax दोनों में इससे pure India का दर्जा दिया जाता है यानि कि this is as good as this India तो ये जो territorial water of India है जो कोई यहां से deal करता है उसके लिए provision section 9 में बनाएंगे they said notwithstanding anything contained in this act पूरे act को overrule करते हुए where the location of supplier is in the territorial water यानि कि supplier इस territorial water में बैठा हुए location of supplier is in the territorial water तो the location of such supplier is supplier की ये location और where the place of supply is in the territorial water तो इसकी place of supply मैंने service tax और excise में आपको ऐसे example दिये थे कि कई बार यहां पर होता है electricity generate करने के लिए windmill लगाई जाती है तो windmill लगाने के लिए यहां पर इंजीनियर्स जाते हैं तो इंजीनियर्स यहां से services supply करते हैं तो place of supply वो territorial water हो गया जहां से supply की जा रही है यह दोनो location of supplier या territorial या फिर यह territorial water का वो हिस्सा जहां से goods जहां पर यह services की supply की जा रही है shall दोनो for the purpose of this act be deemed to be in the coastal state तो यह दो के दोनो उस coastal state में माने जाएंगे और the union territory where the nearest point of appropriate baseline is located तो say for example मैं कहता हूँ कि यहां पर एक windmill लगाई गई है यहां पर जो windmill लगाई गई है अब इस windmill पर service provide हुई है और यहां पर हमें service यहां पर हमें GST चुकि service provide हुई है तो यहां पर हमें collect करना है आपका GST लेकिन अब question यह है कि GST कौन collect करेगा क्योंकि यह तो पानी में यह किसी state में नहीं है यह किसी state में नहीं है तो कौन से state government का department इससे service tax वसूलेगा यह check करने के लिए इन्होंने section 9 मनाया है इसको control करने के लिए उन्होंने क्या का कि यह जो point है यहां से जो सबसे nearest state या सबसे nearest union territory होगा वो इसके ओपर control रखेगा और nearest state या union territory का जो government का office होगा वो यहां से service tax या GST जो भी है वो उसको collect करेगा तो this is section 9 तो यह दो के दोनो place of supply और location of service यह उस state में माने जाएंगे और accordingly क्योंकि यह पानी में किसी state में नहीं है तो यह presumption लगाई जा रही कि कौन सा state इसके ओपर control करेगा और किस तरीके से GST की collection होगी IGST के अंदर इतना ही है IGST के अंदर जितने भी different provisions थे वो सब आपने यहां पर discuss कर लिए जो rest of IGST है that is similar to CGST तो जितनी different चीटे थी अच्छा IGST is important for your examination जो दिशना मैंने आज की class में आपको कराया है इसको आपको बार-बार revise करना है क्योंकि इसके उपर यह important है इसके उपर questions जरूर आ सकते हैं तो लगबग लगबग आपका GST अब खतम है एक UTGST के लिए कुछ provisions दे रखे हैं वो मैं एक अगली class में थोड़ा बहुत जो रह गया है वो मैं cover करवा दूँगा and the rest of things are okay and complete तो जो कुछ रह गया है 2-4-5-7% वो मैं next class में करा दूँगा अब आप जो पीछे की provisions जैसे मैंने आज की class में बताया भी था कि पीछे की जो आपको service tax और excise की जो provisions थे उनके reference जब आप GST को पढ़ेंगे तो GST आपका पूरा complete हो जाएगा ठीक है बांकी चर्चा next class में करेंगे thank you